नमस्कार दोस्तों, जैसा कि पता है आप लोगों को कि हम लोग आई दृष्टि का डिस्कशन कर रहे हैं। मैगजीन जो आई हुई है, इसको लाइन टू लाइन डिस्कशन नहीं कर रहे हैं कि लाइन टू लाइन पढ़ें और आप सुन लें। इससे क्या होगा कि आपको याद नहीं होगा कभी। हम टॉपिक को जो है यहाँ पर ले रहे हैं और समझाने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि इसके बाहर समझाने की कोशिश कर रहे हैं, आपको यहीं से ही समझाया जा रहा है, लेकिन थोड़ा सा अपने लैंग्वेज में समझाया जा रहा है। तो अगर आप पहला पार्ट नहीं देखे हैं तो जाके एक बार ज़रूर देखिएगा और अपना रिव्यू दीजिएगा कि वो पार्ट कैसा लगा। जो भी कमियां हैं वो आप ज़रूर बताइएगा, उसमें सुधार किया जाएगा। तो यहाँ पर हम टॉपिक शुरू कर रहे हैं, सर्वोच्च न्यायालय का ध्वज और प्रतीक चिन्ह। यहाँ देखिए, जो इम्पोर्टेंट है बात कि सर्वोच्च न्यायालय। अब जैसे पॉलिटी में देखिए क्वेश्चन कैसे बनता है कि पॉलिटी में जब क्वेश्चन बनेगा तो सीधे सुप्रीम कोर्ट से क्वेश्चन जब आएगा तो वहाँ के आर्टिकल जिक्र होगा ज़रूर, क्योंकि ये करंट का मुद्दा है। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले जो अपने संविधान में, भारत का एक संविधान है, तो उसमें जो जिक्र आता है आर्टिकल वन टू फोर, एक सौ चौबीस में, यह एक बाकायदा उल्लेख है, वहाँ पर लिखा हुआ है कि भारत का एक सर्वोच्च न्यायालय होगा। ये साफ-साफ शब्दों में लिखा गया है। बात यहाँ पर आप समझ में आ रही होगी आपको कि भारत का एक सब सर्वोच्च न्यायालय होगा, मतलब सुप्रीम कोर्ट होगा, ये बात लिखा गया। और ये तभी आ गया था जब 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू हो रहा था, तो साथ ही साथ सर्वोच्च न्यायालय अस्तित्व में आ गया। 28 जनवरी 1950 को सर्वोच्च न्यायालय का उद्घाटन किया गया था। तो देख रहे हैं दो दिन के अंतराल पे ही आ गया था। संवाद जो संविधान के लेखक थे सब, जो मतलब बैठ कर चर्चा कर रहे थे, वहाँ पर इन्हें ये लगा होगा ज़रूर कि एक ऐसा न्यायालय होना चाहिए जो सभी के सभी को निर्णय दे, अपना मतलब जस्टिस सबको दिला सके। तो यहाँ पर 28 जनवरी 1950 को सर्वोच्च न्यायालय का उद्घाटन भी किया गया था। तो इसी को ही अब सर्वोच्च न्यायालय अभी से जो है अपना डायमंड जुबली ईयर मनाने लगा है, जो कि जनवरी 2025 में इनका पूरा होगा 75 वर्ष, 28 जनवरी 2025 को पूरा होगा, लेकिन अभी से ही ये मनाया जा रहा है। तो आइए इसी पे बात करते हैं कि पहले जो टॉपिक दिया गया है कि सर्वोच्च न्यायालय का उद्घाटन जब हुआ 28 जनवरी 1950 को, और इसके पहले जो मुख्य न्यायाधीश जिसे आप बोलते हैं CJI, chief justice of India, तो न्यायमूर्ति हरिलाल जे कानिया थे। तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है, जो पॉइंट इम्पोर्टेंट है वो बताया जा रहा है यहाँ पर, हरिलाल जे कानिया, तो इनको आप इम्पोर्टेंट मार्क कर लीजिएगा।
और हो सके तो इसको नोट डाउन भी कर लीजिएगा। 28 जनवरी 2024 को सर्वोच्च न्यायालय ने अपना स्थापना दिवस मनाया है और अपनी स्थापना की हीरक जयंती वर्ष डायमंड जुबली ईयर्स की शुरुआत की। 28 जनवरी 2024 को सर्वोच्च न्यायालय ने अपना स्थापना दिवस मनाया है और हीरक जयंती वर्ष की शुरुआत कर दी है मनाने के लिए। तो 28 जनवरी 2050 को सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की पचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई जाएगी। तो आप जो है यहाँ से देख सकते हैं। एक पॉइंट और मैं कहूँगा कि हो सकता है बहुत लोग कि ये आ रही है शिकायत कि pcs adhikari सर्च करने पे चैनल नहीं आ रहा है, तो आप एट द रेट pcs adhikari लिखेंगे, कंटिन्यू लिखेंगे तो आ जाएगा चैनल। स्मरणीय तथ्य जो बात आ रही है यहाँ पर याद करने के लिए कि 1 सितंबर 2024 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने भारत के सर्वोच्च न्यायालय के ध्वज और प्रतीक चिन्ह का अनावरण किया है। तो प्रेसिडेंट ने ध्वज और प्रतीक चिन्ह का अनावरण किया है। सर्वोच्च न्यायालय का ध्वज जो है नीले रंग का है, आप इसको इम्पोर्टेंट मार्क कर लीजिएगा। ध्वज से अक्सर क्वेश्चन आ जाते हैं, खासकर अगर इम्पोर्टेंट इंस्टीट्यूशन है तो और भी। इस ध्वज में संविधान के खुले हुए पन्नों से सर्वोच्च न्यायालय के गोलाकार भवन को उभरते हुए प्रदर्शित किया गया है। इस ध्वज की विशेषता बताई जा रही है कि ध्वज में संविधान के खुले हुए पन्नों से सर्वोच्च न्यायालय के गोलाकार भवन को उभरते हुए प्रदर्शित किया गया है और इस ध्वज में न्यायालय भवन को सुनहरे रंग से चित्रित किया गया है और इस ध्वज में न्यायालय को गोलाकार भवन के ऊपर अशोक चक्र को स्थान दिया गया है। इस संपूर्ण डिजाइन को एक वृत्त सर्किल द्वारा घेरा गया है और जिसमें नीचे निचले भाग में संस्कृत श्लोक लिखा है, यतो धर्मस्तु जया, यतो धर्मस्ततो जया। ये स्लोगन जो लिखा गया है यह सर्वोच्च न्यायालय का स्लोगन है खुद का। और इस इस श्लोक का जो अर्थ होता है, जहाँ धर्म है वहाँ जीत है। आप इस स्लोगन को याद रखिए कि जब आप राम मंदिर जाते हैं, अयोध्या राम मंदिर, इसलिए जिक्र कर रहा हूँ जिससे आपको याद रहे। यतो धर्मस्तो जय जया जो लिखा है, जब आप राम मंदिर जाते समय गेट के पास पहुँचते हैं, मतलब एंट्री ही करते हैं अयोध्या में, तो आपके लेफ्ट साइड में यहाँ पर एक दीवार है, उस पर लिखा गया है यही स्लोगन, तो जिसका अर्थ है जहाँ धर्म है वहाँ जीत है। आप अब जब भी कभी जाइएगा तो वहाँ पर ज़रूर देखिएगा, वो सुप्रीम कोर्ट का जो है स्लोगन है, यतो धर्मस्तो जया। और स्लोगन पूछ लेता है अक्सर।
इस ध्वज के मध्य भाग में प्रदर्शित डिजाइन भारत के सर्वोच्च न्यायालय के नए प्रतीक चिन्ह के रूप में कार्य करेगी। तो ये प्रतीक चिन्ह की जो बात हो रही है कि अब जो है ध्वज के मध्य भाग में प्रदर्शित डिजाइन जो है अब सर्वोच्च न्यायालय के नए प्रतीक चिन्ह के रूप में कार्य किया करेगी ये। आइए सर्वोच्च न्यायालय के पचहत्तर वर्ष की बात करते हैं तो सिक्का एवं स्मारक डाक टिकट जारी हुआ है। इसमें इकतीस अगस्त से एक सितंबर 2024 को सर्वोच्च न्यायालय द्वारा राष्ट्रीय जिला न्यायपालिका सम्मेलन का आयोजन भी किया गया है। ये आयोजन आपका भारत मंडपम में हुआ है, नई दिल्ली में किया गया है। और इसके उद्घाटन जो है पीएम पीएम जो है नरेंद्र मोदी जी द्वारा किया गया है। फिर नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं कि इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना के पचहत्तरवें वर्ष के उपलक्ष्य में एक सिक्का और एक स्मारक डाक टिकट जारी किया है। आपको जो ध्यान देने योग्य बातें हैं यहाँ पर, आर्टिकल को याद रखिएगा कि 124 में जिक्र है, सुमेलित करने के लिए ये आर्टिकल आएगा आपका। उसके बाद 26 जनवरी 1950 को संविधान तो लागू हुआ, तो साथ ही साथ 28 जनवरी 1950 को सर्वोच्च न्यायालय का उद्घाटन भी वहीं किया गया। फिर वहीं से ही बात करते हैं कि पहले जो सीजेआई बनते हैं वो हरीलाल जे कानिया जी बनते हैं। फिर 28 जनवरी 2024 को सर्वोच्च न्यायालय ने अपना स्थापना दिवस मनाया और डायमंड जुबली ईयर भी घोषित कर दिया, शुरुआत मनाने लगा है, शुरुआत स्थापना की शुरुआत कर दी है। तो 28 जनवरी 2025 को 75 वर्ष पूरा हो जाएगा सर्वोच्च न्यायालय का। फिर प्रतीक चिन्ह और राष्ट्रध्वज जो है इसके बारे में आप थोड़ा सा जान लीजिएगा कि ये नीले रंग का ही है और खुले पन्नों पर संविधान का जो खुला पन्ना है सर्वोच्च न्यायालय के गोलाकार भवन को उभरते हुए प्रदर्शित किया गया है। फिर न्यायालय भवन को सुनहरे रंग से चित्रित भी किया गया है। ये सब ध्वज की बात हो रही है अभी तक की। और वहीं पर बात करते हैं कि न्यायालय के गोलाकार भवन के ऊपर जो अशोक चक्र को स्थान दिया गया है, तो एक वृत्त द्वारा घेरा गया है संपूर्ण डिजाइन और स्लोगन लिखा गया है वहाँ का यतो धर्मस्ततो जया, जिसका अर्थ है कि जहाँ धर्म है वहाँ जीत है। इतनी बातें आप ध्यान में रखिएगा, छोटी छोटी बातें हैं, आप एक दो बार सुनेंगे तो आपको याद रहेगा। उसके बाद इसी में ही नेक्स्ट बात करते हैं कि बाड़वड़ पत्तन का शिलान्यास। अब ये जो है आपके लिए जो इम्पोर्टेंट है यहाँ, बाड़वड़ पत्तन कहाँ पर है, ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसके बारे में भी डिटेल्स में बात होगी, लेकिन उससे पहले और कई पत्तनों का भी जिक्र आएगा, उसको आपको नोट डाउन करके चलना है, क्योंकि अक्सर क्वेश्चन जो देखा गया है वो पत्तन पूछते हैं और स्थान का नाम पूछ लेते हैं, क्योंकि सुमेलित करना होता है या फिर आपसे कूट भाषा में पूछते हैं।
तो ये आप नोट डाउन कर लीजिएगा, कुछ ही पत्तन होते हैं जो बार बार रिपीट होते हैं, इसीलिए इसका जिक्र मैं कर रहा हूँ। वर्तमान में भारत में कुल जो है बारह पत्तन मेजर पोर्ट्स हैं जो पूर्ण रूप से केंद्र सरकार के स्वामित्व के अधीन है और महापत्तन प्राधिकरण अधिनियम 2021 के प्रावधानों द्वारा शासित है। तो टोटल पूछेंगे तो बारह महापत्तन है, मेजर पोर्ट्स हैं और ये केंद्र सरकार के स्वामित्व के अधीन है, इस बात का ख्याल आप रखिएगा। उसके बाद इसमें है major ports authorities act, authorised authorities act है, प्राधिकरण अधिनियम, महापत्तन प्राधिकरण अधिनियम 2021 के तहत ये शासित हैं, प्रावधानों के तहत ये शासित हैं। यद्यपि अगर देखा जाए तो भारत में वर्तमान में स्थित जो पत्तन है सुदृढ़ ग्राहक आधार, बुनियादी ढांचा और संरचना आदि जैसे सुविधाओं से तो लैस हैं, लेकिन विस्तार संबंधी बाधाओं के कारण उनकी परिचालन क्षमता में वृद्धि संभव नहीं हो सका था। इसमें आप देखेंगे फिर कंटेनर पोतों के लगातार बढ़ रहे हैं। आप देख रहे होंगे कि इस समय जो है पत्तनों का निर्माण पे काफ़ी ध्यान दिया जा रहा है। जैसे एक एग्जाम्पल की बात यही करते हैं कि भारतमाला प्रोजेक्ट की बात करते हैं। भारतमाला प्रोजेक्ट परियोजना जिसे बोलते हैं आप, इस पे भी काफ़ी हद तक काम किया जा रहा है। आप भारत के जितने तटीय इलाके देखेंगे यहाँ सब पत्तनों की बात की जा रही है, इसीलिए पोर्ट्स का निर्माण लगातार होता जा रहा है। अभी यहाँ पर इतने अच्छे पोर्ट नहीं हैं उतना, कुछ ही हैं, जैसे मुंबई का है आपका जो जवाहरलाल नेहरू के नाम पे है। देखिए जवाहरलाल नेहरू पत्तन और मुंबई पत्तन आदि पर संकुलन पहले से ही गंभीर चिंता का विषय बना हुआ है, तो अभी भी सुधरे नहीं है, इसीलिए इस पर जोर दिया जा रहा है। भारत के पश्चिमी तट पर गहरे पत्तनों का विकास करना अत्यंत आवश्यक हो गया है, यही सब कारण है। तो इसी सब बातों को ध्यान में रखते हुए जो फैक्ट याद रखना है कि 30 अगस्त 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वाड़ग वाड़वड़ पत्तन का शिलान्यास रखा है। वाड़वड़ पत्तन महाराष्ट्र के पालघर जिले में डहाणू नगर के निकट स्थित है, इस बात को ध्यान रखना है। वाड़वड़ पत्तन जो है महाराष्ट्र के पालघर जिले में डहाणू नगर के निकट स्थित है। पालघर का नाम आप सुने भी होंगे, पहले भी अक्सर चर्चा में बना रहता है ये। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो इसकी अध्यक्षता कर रहे हैं और केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इनकी अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 19 जून 2024 को इस पत्तन की स्थापना को स्वीकृति प्रदान की थी। भूमि अधिग्रहण संबंधी कुछ जो लागत लगी है इस परियोजना में छिहत्तर हज़ार दो सौ बीस करोड़ रुपए आई है। इस परियोजना के निर्माण में Vadhavan port project limited V P P L द्वारा किया जाएगा, जो निर्माण की बात कर रहे हैं।
फिर वहीं V P P L J N P A जो जवाहरलाल नेहरू पोर्ट की बात हो रही थी, और M M B Maharashtra maritime board की बात हो रही है, द्वारा गठित एक विशेष प्रयोजन वाहन एस पी वी है, जिसमें उनकी हिस्सेदारी क्रमशः चौहत्तर प्रतिशत और छब्बीस प्रतिशत है। बात करें इसी में तो वाड़वड़ पत्तन को हर मौसम के लिए उपयुक्त ग्रीन फील्ड डीप ड्राफ्ट महापत्तन के रूप में विकसित किया जाएगा। ग्रीन फील्ड ग्रे फील्ड दो होता है टर्म। सबसे बड़े गहरे जल वाले पत्तनों में से एक होगा ये जो वाड़वड़ पत्तन है, सबसे बड़े गहरे जल वाले पत्तनों में से एक होगा। और निर्माण पूरा होने के पश्चात यह पत्तन जो हो जाएगा विश्व के शीर्ष दस पत्तनों में से एक हो जाएगा। तो यह पत्तन पारगमन समय, ट्रांजिट टाइम जिसे बोलते हैं, लागत को कम करके करते हुए अंतर्राष्ट्रीय शिपिंग मार्गों से सीधी कनेक्टिविटी प्रदान करेगा। और यह पत्तन देखा जाए तो बड़े कंटेनर पोतों, अति विशाल मालवाहक पोतों को आसानी से ठहराने की क्षमता प्रदान करता है। ये सब बातें आपको कॉमन सेंस से भी याद रहेगी। फिर वही है कि आर्थिक विकास को बढ़ावा भी मिलेगा इससे, जब डेवलपमेंट हो जाएगा, इसका विकास हो जाएगा। यह पत्तन जो है, बाड़वड़ पत्तन की जब बात हो ही रही थी तो 2035 में 15 मिलियन टीईयूएस टीईयूज की कंटेनर क्षमता जोड़ेगा, जो वर्ष 2040 तक बढ़कर 23.9 मिलियन टीईयूज हो जाएगी। तो इतना हो जाएगा आपका, ये तो फैक्ट है ऐसे ही। लेकिन जो नीचे मेजर पोर्ट्स बारह हैं, इसका स्थान जरूर याद रखिए। स्थान इसलिए कह रहा हूँ याद रखने के लिए क्योंकि अक्सर जो है सुमेलित करने के लिए आ जाता है। तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी पत्तन कोलकाता में है, हल्दिया सहित इसकी है। पारादीप पत्तन की बात करते हैं तो उड़ीसा में स्थित है। विशाखापत्तनम पत्तन आंध्र प्रदेश में है। कामराजर पत्तन तमिलनाडु में, और ये पूछा गया क्वेश्चन है। कामराजर पत्तन की बात होगी तो तमिलनाडु में है, और आप इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा। और सब आएगा तो एक बार के लिए कर भी लेंगे। पारादीप भी पूछा गया है, उड़ीसा में है। चेन्नई पत्तन की बात करेंगे तो तमिलनाडु में है। वी ओ दिग चिदम्बरम चिदम्बर नार पत्तन है, बी ओ चिदम्बर नार पत्तन, ये तुत्तुकुड्डी जो है तमिलनाडु में स्थित है। दीनदयाल पत्तन कच्छ गुजरात में है, और वहीं मुंबई पत्तन महाराष्ट्र में है, इसका पहले भी बात हो चुका। जवाहरलाल नेहरू पत्तन ये भी महाराष्ट्र में है, इसका इस पे भी पहले बात हो चुका। मुरगांव पत्तन गोवा में है, ये क्वेश्चन आया हुआ है। और नौ मंगलूर पत्तन कर्नाटका में है, ये भी आया हुआ क्वेश्चन, आयोग द्वारा ही पूछा गया है। कोचीन पत्तन कोच्चि में है, केरल में। इस इतने जो ट्वेल्व पोर्ट्स हैं, मेजर पोर्ट्स हैं, इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा एक जगह, या फिर आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, वही सही रहेगा एक बार के लिए। ठीक है, फ़ोटो क्लिक करके रख लीजिएगा इसका।
फिर बात करते हैं जो कंटेनर पोर्ट परफॉर्मेंस इंडेक्स की बात करते हैं 2023 कंटेनर पोर्ट परफॉर्मेंस इंडेक्स ये 4 जून 2024 को सीपीपीआई 2023 जारी किया गया है। ये चौथा संस्करण है। विश्व बैंक और S and P global market intelligence द्वारा जारी किया जाता है ये यह सूचकांक। और यही बात करते हैं कि इस सूचकांक के अनुसार 2023 में पूर्वी और दक्षिणी पूर्वी एशियाई पत्तनों ने उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है, इसीलिए ये आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। पूर्वी और दक्षिण पूर्वी एशियाई पत्तनों ने उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है। इस सूचकांक में शीर्ष ट्वेंटी स्थानों में से तेरह स्थानों पर इसी क्षेत्र के पत्तन शामिल थे। इस सूचकांक में लगातार दूसरे वर्ष चीन का यांगसान पत्तन प्रथम स्थान पर रहा है। तो यांग शान पत्तन पूछ सकता है कि कहाँ पर है, तो चीन में है, चीन में है, ध्यान में रखिएगा। इस सूचकांक के इतिहास में पहली बार विश्व के शीर्ष सौ पत्तनों की सूची में भारत के नौ पत्तनों को शामिल किया गया है। और वहीं देखा जाए तो 2023 में विश्व के शीर्ष 20 पत्तनों की सूची में विशाखापत्तनम उन्नीसवां स्थान पाया हुआ है। उल्लेखनीय है कि 2022 के सूचकांक में यह पत्तन 115वें स्थान पर था। काफ़ी अच्छा सुधार हुआ है विशाखापत्तनम में। अब कुछ सौ जो पत्तनों में शामिल भारतीय पत्तन है उनकी रैंक दिया गया है, पत्तन का नाम दिया गया है और स्टेट दिया गया है। तो उन्नीसवां रैंक जो कि पहले बताए हम, विशाखापत्तनम पत्तन है आंध्र प्रदेश का। सत्ताईसवां रैंक जो प्राप्त हुआ है मुंद्रा पत्तन को मिला है गुजरात का, और ये आप इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा, ये भी क्वेश्चन आया हुआ है मुंद्रा बैंक, ओ सॉरी मुंद्रा पत्तन है। इकतालीसवां रैंक की बात करते हैं तो पीपा वाऊ पत्तन है, गुजरात का ही है। कामराजर पत्तन की बात करें तो सैंतालीसवां रैंक मिला है इसे और तमिलनाडु का है ये, ये भी हम पहले भी बात कर चुके हैं। 63 रैंक पे बात करते हैं तो कोचीन पत्तन है केरल का। 68 रैंक पे है हजीरा पत्तन गुजरात का, और ये पूछा गया क्वेश्चन है, जहाँ पर बता रहा हूँ पूछा गया है, इसका मतलब एग्जाम में आयोग द्वारा ही बनाया गया है। आप पीवाईक्यू सॉल्व करेंगे तो यही सब फायदा होता है पीवाईक्यू सॉल्व करने पे। कृष्णापट्टनम पत्तन की बात करते हैं तो इकहत्तरवां रैंक है उसका, आंध्र प्रदेश में स्थित है। चेन्नई पत्तन की बात करें अस्सीवां रैंक है तमिलनाडु का। और 96 स्थान पे जब बात करते हैं हम तो जवाहरलाल नेहरू पत्तन महाराष्ट्र का स्थित है, और अभी इसका जिक्र भी हो चुका है ऊपर। तो 96 रैंक तक टॉप 100 की बात की है तो 96 रैंक जो है जवाहरलाल नेहरू का है महाराष्ट्र का। फिर आप बात करते हैं N C N I C D P, बारह नए औद्योगिक शहरों को मंजूरी। N I C D P इसका फुल फॉर्म क्या होता है? National industrial corridor development programme. तो यहाँ देखिए राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारा विकास कार्यक्रम है। इसका मतलब राष्ट्रीय स्तर पर औद्योगिक गलियारों के विकास की बात हो रही है। तो इस कार्यक्रम का कुछ लक्ष्य भी है। लक्ष्य यह है कि भविष्य के औद्योगिक शहरों का विकास करना, भारत में भविष्य के औद्योगिक शहरों का विकास करना, यही लक्ष्य है। लक्ष्य को आप ध्यान में रखिएगा। भारत का सबसे महत्वाकांक्षी बुनियादी ढांचा कार्यक्रम है ये। और इस कार्यक्रम का लक्ष्य हमने बताया कि भविष्य के औद्योगिक शहरों का विकास करना है और जो विश्व के सर्वोत्तम विनिर्माण और निवेश स्थलों के साथ प्रतिस्पर्धा कर सकें, इसीलिए डेवलपमेंट भी किया जा रहा है। जो ये दूरदर्शी कार्यक्रम के तहत बनाए जा रहे हैं कि नए औद्योगिक शहरों का निर्माण स्मार्ट शहरों के रूप में करने की परिकल्पना की गई है। दिसंबर 2020 में भारत सरकार ने एन आई सी डी पी के अंग के रूप में चार चरणों फोर फेजेज में 11 औद्योगिक गलियारों के विकास को स्वीकृति प्रदान की गई है। आप देखेंगे करंट कुछ नया नहीं होता है, वो पुराने ही रहते हैं, बस उसी को उसी में अपडेशन आता है तो करंट बन जाता है। इसमें 11 गलियारों के अंतर्गत चार चरणों में कुल 32 परियोजनाएं शामिल थी और 32 परियोजनाओं में से चार जो है ग्रीन फील्ड औद्योगिक स्मार्ट शहर पहले ही विकसित किए जा चुके हैं, जबकि चार अन्य परियोजनाएं वर्तमान में विकसित की जा रही हैं। तो इतनी बातें थी। करंट का क्या है इसमें पोर्शन, वो बताना चाहूँगा इसमें कि 28 अगस्त 2024 को केंद्र सरकार ने एन आई सी डी पी के अंतर्गत 12 नए औद्योगिक नोड्स या शहर की स्थापना को मंजूरी प्रदान की है। ये चीज़ें करंट की है क्योंकि 28 अगस्त 2024 की बात हुई। 28,602 करोड़ के अनुमानित निवेश के साथ 12 परियोजनाएं भारत के औद्योगिक परिदृश्य में क्रांति लेकर आएंगी। जाहिर सी बात है कि जब औद्योगिक क्रांति होती है तो डेवलपमेंट अपने आप देखने को मिलता है, कोई भी कंट्री हो, कोई भी स्थान हो। ये 12 औद्योगिक शहर 10 राज्यों में विस्तृत होंगे। इन्हें 6 प्रमुख गलियारों के साथ रणनीतिक रूप से नियोजित किया जाएगा, प्लान्ड वे में किया जाएगा ये सब चीज़ें। तो जो स्वीकृति है इसकी 12 नए औद्योगिक शहरों में से केवल 11 शहरों के नाम की घोषणा की गई है और वो जो 11 शहर हैं उसका उल्लेख अभी नहीं है। आदर्श आचार संहिता लागू है, इसके चलते नहीं है एक शहर का नाम। बाकी देखते हैं हरियाणा एवं जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव के कारण जो है एक शहर का नाम उल्लेख में नहीं किया गया है। यहाँ देखिए आदर्श आचार संहिता लागू होने के चलते एक शहर के नाम का उल्लेख नहीं मिलेगा अभी। फिर यहीं पर बात करते हैं जो 11 का नाम है उसको देख लीजिए। इसलिए देखिए क्योंकि सीधे सीधे ये नाम देगा, पूछ लेगा स्थान कहाँ पर है। और वो 11 में जो पहला नाम आता है उत्तराखंड में, उत्तराखंड में है खुरपिया।
खुरपिया में खुरपिया में औद्योगिक शहर बनेगा। राजपुरा पटियाला नाम से ही पता है कि पंजाब, दिघी महाराष्ट्र, पलक्कड़ केरल, आगरा उत्तर प्रदेश का, आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा औद्योगिक गलियारे के रूप में। प्रयागराज को नोट डाउन कर लीजिएगा उत्तर प्रदेश। गया, अगर आप बीपीएससी का एग्जाम दे रहे हैं तो इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, बिहार गया। जहीराबाद तेलंगाना है। ओरवाकल की बात करें तो आंध्र प्रदेश। अब जब क्वेश्चन बनेगा तो ये दोनों उसमें ऑप्शन में मिलेंगे आपको। कोपर्थी आंध्र प्रदेश है और जोधपुर पाली की बात करें तो राजस्थान की जिक्र है, इसमें ग्यारह टोटल हैं। तो आपको जो याद रखना है, जहीराबाद तेलंगाना का, ओरवाकल आंध्र प्रदेश का, खुरपिया उत्तराखंड का, इसको आपको याद रखना है। फिर ये जो ग्यारह राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारे हैं, ये जो गलियारा मतलब कहीं ना कहीं कनेक्टिविटी रहेगी किसी न किसी स्थान से, शहर से या राज्य से कनेक्टिविटी रहेगी। तो ये यहाँ से पूछ सकता है कि ये कहाँ से कहाँ जुड़ेगा। जैसे दिल्ली मुंबई औद्योगिक गलियारा रहेगा D M I C, Amritsar Kolkata औद्योगिक गलियारा है ए के आई सी, चेन्नई बेंगलुरु औद्योगिक गलियारा रहेगा C B I C, Vizag Chennai Vizag बोलते हैं, विजाग चेन्नई औद्योगिक गलियारा V C I C, Bengaluru Mumbai औद्योगिक गलियारा B M I C, Odisha आर्थिक गलियारा ओ ई सी, हैदराबाद नागपुर औद्योगिक गलियारा H N I C, Hyderabad Warangal औद्योगिक गलियारा H W I C, Hyderabad Bengaluru औद्योगिक गलियारा H B I C, Coimbatore होते हुए कोच्चि तक B C B I C का विस्तार, दिल्ली नागपुर औद्योगिक गलियारा डी एन आई सी। इतनी बातें हैं। इसको बताने का पर्पज़ ये है कि एक बार आप सुने रहेंगे तो आपको ज़्यादातर हिस्सा याद ही रहता है। तो जो चार जो ग्रीनफील्ड औद्योगिक स्मार्ट शहर की बात की गई है, विकसित ग्रीनफील्ड औद्योगिक स्मार्ट शहर, वो है धोलेरा विशेष निवेश क्षेत्र है गुजरात का धोलेरा। औरंगाबाद औद्योगिक शहर महाराष्ट्र का है। एकीकृत औद्योगिक टाउनशिप की बात कर रहे हैं तो ग्रेटर नोएडा आपका है उत्तर प्रदेश में। एकीकृत औद्योगिक टाउनशिप विक्रम उद्योगपुरी मध्य प्रदेश का स्थान है। ये जो चारों ग्रीनफील्ड का नाम है ये। फिर नेक्स्ट पॉइंट बात करते हैं जो एक चर्चा का विषय रहा है न्यूज में और काफ़ी ज़ोरों शोरों से चर्चा हुआ है इस पर, इसमें जो याद रखना उस पर ही बात करेंगे ज़्यादातर, क्योंकि एकीकृत पेंशन योजना है, ये इंटीग्रेटेड किया गया है ये, इसीलिए पेंशन की बातें हैं। केंद्र सरकार ने केंद्र सरकार के कर्मचारियों को वृद्धावस्था में वृद्धावस्था में आय सुरक्षा प्रदान करने की दृष्टिकोण से एक नई UPS unified unified pension scheme, एकीकृत पेंशन योजना को मंजूरी प्रदान की है। तो यह योजना जो हो, होगा केंद्र सरकार के लगभग तेईस लाख कर्मचारियों को लाभ प्राप्त होगा इससे, ऐसी उम्मीद जताई जा रही है। National पेंशन स्कीम, राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली के तहत लाभार्थी हैं, उनके पास यूपीएस पर स्विच करने का एक ऑप्शन रहेगा, एक मुफ्त विकल्प, वन टाइम ऑप्शन होगा ज़रूर। तो इसमें यूपीएस की बात भी कही गई है। उसके बाद फिर आता है कि 25 अगस्त 2024 को 25 अगस्त 2024 को अपने सभी कर्मचारियों के लिए यूपीएस को मंजूरी प्रदान करने वाला महाराष्ट्र पहला राज्य बन गया है। और ये आप इम्पोर्टेंट मार्क कर लीजिएगा इसमें कि यूपीएस को मंजूरी प्रदान करने वाला महाराष्ट्र पहला राज्य बन गया है। अब जो फैक्ट है उसको ध्यान में रखिए कि 24 अगस्त 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने एकीकृत पेंशन योजना यूपीएस को मंजूरी दे दी है। यह योजना 1 अप्रैल 2025 से प्रभावी होगा। आप इसको इम्पॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा क्योंकि यहाँ से 1 अप्रैल 2025 से प्रभावी होगा। हो सकता है 2024 भी दे दे, यहीं पर 2027 भी दे दे, तो आप गलत मत कर दीजिएगा। और इसकी मुख्य विशेषताएं क्या हैं कि सुनिश्चित पेंशन की जाएगी। पहली बात कि कर्मचारियों को उनकी सेवानिवृत्ति से पहले के अंतिम 12 महीनों में प्राप्त औसत मूल वेतन के 50% के समतुल्य राशि मूल पेंशन के रूप में प्रदान की जाएगी, ऐसी बात कही गई है। उसके बाद इसी पेंशन को प्राप्त करने के लिए जो बात करते हैं, न्यूनतम 25 वर्ष की सेवा आवश्यक होगी। 25 वर्ष से कम सेवा अवधि के लिए आनुपातिक रूप से कम पेंशन प्रदान की जाएगी। अगर 25 साल की सेवा किए हैं तो 50% लगभग मिलेगा, और अगर 25 साल से कम है तो आनुपातिक रूप से कम मिलेगा। ऐसा नहीं है कि एकदम कम हो जाएगा, कम मिलेगा। न्यूनतम 10 वर्षों तक सेवा प्रदान करने वाले कर्मचारी ही यूपीएस के तहत पेंशन के पात्र होंगे। ये इसमें दूसरे पॉइंट की बात करते हैं तो सुनिश्चित पारिवारिक पेंशन की बात करते हैं। सुनिश्चित पारिवारिक पेंशन है, किसी कर्मचारी को उनके निधन से पहले प्राप्त पेंशन के 60% के समतुल्य राशि सुनिश्चित पारिवारिक पेंशन के रूप में प्रदान की जाएगी। सुनिश्चित न्यूनतम पेंशन की बात करें तो यह न्यूनतम जो होगा यह योजना न्यूनतम दस वर्षों की सेवा के बाद सेवानिवृत्त पर दस हज़ार रुपये प्रति माह की सुनिश्चित न्यूनतम पेंशन प्रदान करने की गारंटी भी देता है। वहीं फोर्थ पॉइंट इसमें जो दिया गया कि सुनिश्चित पेंशन, सुनिश्चित पारिवारिक पेंशन और सुनिश्चित न्यूनतम पेंशन पर मुद्रा स्फीति सूचकांक इन्फ्लेशन इंडेक्सेशन लागू होगा। महंगाई जिसे आप बोलते हैं इन्फ्लेशन को, महंगाई में महंगाई को ध्यान में रखा जाएगा। लेकिन सेवानिवृत्त पर कर्मचारी ग्रेजुटी के अतिरिक्त एक मुश्त राशि के लिए भी पात्र होंगे, ये भी आप ध्यान में रखिएगा। वहीं यूपीएस के कार्यान्वयन के लिए कर्मचारी का योगदान वेतन जो होगा, मूल वेतन प्लस महंगाई भत्ता का दस प्रतिशत रहेगा, जबकि केंद्र सरकार का योगदान अट्ठारह दशमलव पाँच प्रतिशत का होगा। ये तो हो गया एकीकृत पेंशन योजना। आप इसमें जो याद रखेंगे कि 25 अगस्त 2024 को अपने सभी कर्मचारियों के लिए यूपीएस को मंजूरी प्रदान करने वाला महाराष्ट्र पहला राज्य बन गया है। ये आपके लिए फैक्ट इम्पॉर्टेंट है। लेकिन उससे पहले, उसके बाद जब बात करते हैं एनपीएस वात्सल्य, वात्सल्य मतलब छोटे बच्चे के लिए ये बातें कही गई होंगी, तो इसके लिए भी एक पेंशन स्कीम चला है। अवयस्क बच्चों के लिए नई पेंशन योजना। अवयस्क 18 साल से कम उम्र के बच्चे ही अवयस्क होते हैं, तो तब तक के लिए इसमें क्या प्रावधान आया है कि केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा केंद्रीय बजट 2024-25 में अवयस्क बच्चों माइनर्स के लिए एक नई पेंशन योजना वात्सल्य को घोषणा किया है। तो इसमें अंशदान आधारित पेंशन योजना है ये, इसको आप ध्यान में रखिएगा, अंशदान आधारित पेंशन है। इसका मतलब है कि इनके माता-पिता अभिभावक ही इसमें योगदान देंगे, अवयस्क बच्चों में के लिए अंशदान देंगे। इसकी अधिकतम सीमा तय नहीं की गई है, लेकिन न्यूनतम जो सीमा है मतलब इसके 18 वर्ष तो है ही, लेकिन इसे सब्सक्राइबर को प्रतिवर्ष न्यूनतम एक हज़ार रुपये का योगदान करना ही होगा। ऐसी बात की जा रही है कि एक हज़ार तो मिनिमम जमा ही करना होगा, आप अधिकतम चाहे जितना करिए उससे मतलब नहीं है। माता पिता और अभिभावक द्वारा आवश्यक बच्चों के लिए अंशदान किया जाएगा। और जब बच्चे इसको मतलब जब बड़े हो जाएंगे, 18 प्लस हो जाएंगे, तो एक सामान्य एनपीएस खाते में बदला जा सकेगा ये पेंशन स्कीम। 18 सितंबर 2024 को वित्त मंत्री ने नई दिल्ली में एनपीएस वात्सल्य को लॉन्च किया है। ये आप पॉइंट नोट डाउन कर लीजिएगा। फिर देखते हैं N I R F India rankings 2024।
केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के अंतर्गत नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क की शुरुआत की गई है उनतीस सितंबर 2015 को। ये शुरुआत की गई थी एन I R F की, नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क की शुरुआत की गई थी। इसमें क्या होता है कि देश भर में उच्च शिक्षा संस्थानों को रैंकिंग प्रदान की जाती है। एक कार्यप्रणाली की रूपरेखा तैयार किया जाता है। जब इसका प्रथम संस्करण जारी हुआ था तो अप्रैल 2016 में जारी हुआ था, 2016 में ये आया हुआ था। इतनी बातें हो गई आपकी भूमिका में, मतलब बेसिक बात हो गई आपकी। अब 12 अगस्त 2024 को केंद्रीय शिक्षा मंत्री जो हैं धर्मेंद्र प्रधान जी, इन्होंने नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क के अंतर्गत इंडिया रैंकिंग 2024 को जारी किया है और यह देश के उच्च शैक्षिक संस्थानों की रैंकिंग है। नई दिल्ली स्थित भारत मंडपम में जारी की गई है। नौवां संस्करण है ये, ये भी याद रखिएगा। आठ कैटेगरी के अंतर्गत उच्च शिक्षण संस्थानों की रैंकिंग जारी की जाती है। इसमें पहली जो है आठ कैटेगरी की बात करते हैं, समग्र ओवरऑल, फिर कॉलेज आता है, फिर विश्वविद्यालय आता है, फिर अनुसंधान संस्थान, नवाचार, राज्य सार्वजनिक विश्वविद्यालय, मुक्त विश्वविद्यालय और कौशल विश्वविद्यालय की बात होती है। इसमें तीन नई श्रेणियां यथा राज्य सार्वजनिक विश्वविद्यालय, मुक्त विश्वविद्यालय और कौशल विश्वविद्यालय को 2024 में पहली बार इंडिया रैंकिंग्स में शामिल किया गया है, तो इसको ध्यान में रखेंगे। इसमें जो याद रखना है उसकी बात करते हैं, क्योंकि पिछले अगर हम देखें तो नौ वर्ष से लगातार जो है अभियांत्रिकी के क्षेत्र में आईआईटी मद्रास ने अपना वर्चस्व बनाए रखा है। तो उससे पहले हम बात करते हैं कि उल्लेखनीय क्या है इसमें कि इंडिया रैंकिंग के तहत आठ विभिन्न विषयों के अंतर्गत भी संस्थानों को रैंक प्रदान की जाती है। समग्र ओवरऑल कैटेगरी में देखेंगे तो लगातार छठवें वर्ष 2019 से 2024 में भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी मद्रास को प्रथम स्थान मिला हुआ है लगातार छः वर्ष से। और वहीं अभियांत्रिकी की जब विषय की बात करते हैं ओवरऑल में तो आईआईटी मद्रास है ही, जब लेकिन अभियांत्रिकी की बात करते हैं तो आईआईटी मद्रास को लगातार नौ वर्ष से मिला, मिल रहा है प्रथम स्थान 2016 से 2024। विश्वविद्यालय श्रेणी की जब बात हम करते हैं तो भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु को लगातार नौ वर्ष प्रथम स्थान मिला हुआ है। यह संस्थान अनुसंधान संस्थान श्रेणी में भी लगातार चौथे वर्ष शीर्ष स्थान पर है। तो अनुसंधान श्रेणी जो है, अनुसंधान संस्थान के रूप में भी यह लगातार चौथे वर्ष फर्स्ट पे रहा है।
आइए कुछ रैंक देखते हैं जो इंडिया रैंकिंग 2024 शीर्ष पाँच संस्थानों की बात जब करेंगे तो आईआईटी मद्रास को फर्स्ट, चेन्नई शहर में स्थित है 86.42 स्कोर के साथ। भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु की बात करते हैं 83.28 है सेकंड रैंक। थर्ड की बात करते हैं तो आईआईटी बॉम्बे है, मुंबई में स्थित है इक्यासी दशमलव तीन सात। आईआईटी दिल्ली फोर्थ स्थान है, नई दिल्ली में स्थित है अस्सी दशमलव तीन एक। आईआईटी कानपुर की बात करते हैं तो कानपुर में स्थित है, फिफ्थ रैंक प्राप्त किया है ये सतहत्तर दशमलव पाँच छः स्कोर है इसका। वहीं 2024 की बात करते हैं इंडिया रैंकिंग्स, उत्तर प्रदेश के संस्थानों की स्थिति क्या है इसमें ओवरऑल में। आईआईटी कानपुर का हमने पहले जिक्र किया कि आईआईटी कानपुर को मिला है फिफ्थ रैंक सतहत्तर दशमलव पाँच छः। बीएचयू को मिला है जो है वाराणसी में स्थित है सड़सठ दशमलव पाँच छः रैंक के साथ, ये ग्यारहवां स्थान है। सोलहवें रैंक पे बात करते हैं तो एएमयू है, एएमयू अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ है, 64.17 स्कोर के साथ है। वहीं थर्टी रैंक पे बात करते हैं आईआईटी बीएचयू है जो है वाराणसी 58.69 स्कोर के साथ है, 58.69। एमईटी विश्वविद्यालय जो है, एमआईटी जिसे बोलते हैं, एमईटी विश्वविद्यालय गौतम बुद्ध नगर चौवन दशमलव जीरो चार स्कोर के साथ 49 रैंक पे है। 58 पे बात करते हैं तो बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय लखनऊ में जो स्थित है 53.26 स्कोर के साथ है। फिर वहीं किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी की बात करें, लखनऊ में स्थित है, ये 88 रैंक मिला हुआ है, 48.98 स्कोर है। वहीं शिव नाडर विश्वविद्यालय गौतम बुद्ध नगर में स्थित है, नाइन्टी फिफ्थ रैंक है और 48.12 स्कोर है। कुछ विभिन्न श्रेणियों में शीर्ष स्थान प्राप्त स्थान यहाँ पर संस्थान है। इंडियाज रैंकिंग 2024 के अनुसार बात हो रही है तो श्रेणी की बात करेंगे और प्रथम स्थान प्राप्त संस्थानों की बात करते हैं। तो विश्वविद्यालय श्रेणी में भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु कर्नाटका में है। कॉलेज श्रेणी में बात करें तो हिंदू कॉलेज दिल्ली में है। अनुसंधान संस्थान श्रेणी की बात करते हैं तो भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु में है। नवाचार श्रेणी की बात करते हैं तो आईआईटी बॉम्बे की बात करते हैं। मुक्त विश्वविद्यालय की बात करते हैं तो इग्नू आपका है, नई दिल्ली में स्थित है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय इग्नू मुक्त विश्वविद्यालय के श्रेणी में बात कर, किया जाता है। ठीक है, तो इतनी बातें यहाँ पर आप देखे हैं। फिर और भी चीज़ें हैं, आइए इसी में ही बात करते हैं। कौशल विश्वविद्यालय श्रेणी जो 2024 में ऐड हुआ है आपका, तो Symbiosis skills and professional university, जिसका पूर्व नाम था Symbiosis skills and open university था, पूरे महाराष्ट्र में है। वहीं राज्य सार्वजनिक विश्वविद्यालय श्रेणी में बात करते हैं तो अन्ना विश्वविद्यालय चेन्नई तमिलनाडु का है ये।
फिर आइए देखते हैं कि इंडिया रैंकिंग 2024 में विभिन्न विषयों में शीर्ष स्थान प्राप्त किया, किसने किया। जैसा कि हमने पहले बताया था कि अभियांत्रिकी के विषय में आईआईटी मद्रास लगातार नौवें वर्ष प्रथम स्थान पर बना हुआ था। अभियांत्रिकी मतलब इंजीनियरिंग होता है। चलिए आइए बात करते हैं, विषय की बात करते हैं और प्रथम स्थान प्राप्त संस्थान है अभियांत्रिकी। देखिए इंजीनियरिंग यहाँ लिखा भी है। आईआईटी मद्रास। प्रबंधन के बाद जब करते हैं, मैनेजमेंट की बात करते हैं तो आईआईटी अहमदाबाद आप पहले भी सुने होंगे, इसको स्थान मिला हुआ है। फार्मेसी की जब बात करते हैं तो जामिया हमदर्द नई दिल्ली का। चिकित्सा के क्षेत्र की बात करते हैं तो अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान दिल्ली का, एम्स की बात कर रहे हैं जो नई दिल्ली में है, एम्स नई दिल्ली। दंत चिकित्सा के क्षेत्र में बात करते हैं तो Saveetha institute of medical and technical sciences Chennai का है, तमिलनाडु का। विधि की बात करते हैं जब विधि national law school of India university Bengaluru का है। वास्तुकला एवं नियोजन की बात करें तो आईआईटी रुड़की है। कृषि एवं संबद्ध क्षेत्र की बात करें तो भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली का है। फिर देखते हैं उत्तराखंड, उत्तराखंड सकल पर्यावरण उत्पाद सूचकांक। उत्तराखंड का नाम आप पहले भूल जाइए, लेकिन जो यहाँ पर लिखा गया है सकल पर्यावरण उत्पाद, ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है। ग्रॉस इन्वायरमेंट प्रोडक्ट की बात हो रही है। सकल पर्यावरण उत्पाद जीईपी, ग्रॉस एनवायरनमेंट प्रोडक्ट सूचकांक को मानवीय हस्तक्षेपों के कारण होने वाले पारिस्थितिकी पारिस्थितिकी विकास इकोलॉजिकल डेवलपमेंट का मूल्यांकन करने के लिए विशेष रूप से डिजाइन किया गया है। इस बात को ध्यान में रखिएगा। स्टेटमेंट अगर पूछेगा कि जीईपी से क्या तात्पर्य है तो आप यही बताएंगे कि इस सूचकांक को मानवीय हस्तक्षेपों के कारण होने वाले पारिस्थितिकी विकास इकोलॉजिकल डेवलपमेंट का मूल्यांकन करने के लिए डिजाइन किया गया है। इस सूचकांक में चार स्तंभों का बात किया गया है। वो चार आवश्यक स्तंभ क्या हैं आपके लिए? आपके लिए क्या ये नेचुरल है कि वायु, जल, मृदा, वन, ये चारों इंपॉर्टेंट है सभी के लिए। तो इन्हीं कारणों को सुधार किया जाएगा। कारकों में अगर सुधार हो रहा है तो जीईपी सूचकांक में वृद्धि देखने को मिलती है। ये सब अगर ठीक किया जाएगा तो इससे पता चलेगा कि जीईपी मतलब क्रॉस एनवायरनमेंट प्रोडक्ट्स की बात करते हैं तो उसमें सुधार हो रहा है, वृद्धि देखने को मिल रहा है, जिससे ज्ञात होगा कि उक्त भौतिक क्षेत्र पर्यावरण के अनुकूल है और विकासात्मक गतिविधियों के बावजूद भी यह स्थिर और सुधारात्मक है। तो जब वृद्धि देखने को मिलेगा तो ये सब आपको देखने को मिलेगा। इसीलिए गिरावट दर्ज या उससे उसमें कोई नकारात्मक प्रदर्शन होने पर जीईपी सूचकांक में गिरावट देखने को मिलती है। तो अब आइए उत्तराखंड की ही बात करते हैं। 19 जुलाई 2024 को उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने उत्तराखंड सकल पर्यावरण उत्पाद सूचकांक को लॉन्च किया है।
सकल पर्यावरण उत्पाद सूचकांक का शुभारंभ करने वाला उत्तराखंड देश का पहला राज्य बन गया है, तो इसीलिए आप इसको इम्पोर्टेंट मार्क करिएगा। उत्तराखंड को ही याद रखिएगा क्योंकि इसमें नॉर्थ ईस्ट का भी आएगा नाम कहीं ना कहीं, तो जब भी ऑप्शन मिलेगा तो नॉर्थ ईस्ट का कोई ना कोई यहाँ पर ऑप्शन में ज़रूर मिलेगा और स्टेट। तो उत्तराखंड को आप याद रखिएगा क्योंकि आपके पास बहुत ऑप्शन रहते हैं तो कन्फ्यूजन होता है। उद्देश्य इसका क्या है भाई लॉन्च करने का, कि पारिस्थितिकी पारिस्थितिकी को अर्थव्यवस्था से जोड़ना, लिंकिंग इकोलॉजी विथ इकोनॉमी, ये उद्देश्य भी याद रखिएगा। उत्तराखंड जीईपी सूचकांक का आकलन चार मुख्य घटकों यथा जो बात पहले भी कही जा चुकी है कि जल, वायु, वन और मृदा के आधार पर किया जाएगा। और यह जो है जीईपी के प्रभावी क्रियान्वयन के लिए एक प्रकोष्ठ बनाया जाएगा। इतनी सी बात थी इसमें, और आप इन बातों को ज़रूर ध्यान में रखिएगा। वही सूचकांक की बात फिर से वही हो रहा है कि साथ साथ जल, मृदा, वायु विकास के साथ साथ जो है जल, मृदा, वायु, वन में क्या परिवर्तन आए, ये सब आप सूचकांक में देख सकते हैं। सूचकांक के परिणामों के विश्लेषण से भविष्य में पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में लक्ष्य निर्धारित करने में मदद मिलेगी, जो कि ऊपर ये सब दोहराया जा रहा है, ये सब बातें ऊपर बताई जा चुकी हैं। अब एक बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है, आप देखते होंगे, खासकर जब आप पीसीएस का एग्ज़ाम देते हैं तो वहाँ से लगातार आप देखेंगे पिछले पाँच से छः वर्षों में एक क्वेश्चन ज़रूर मिला होगा एसडीजी से संबंधित, ठीक है। और पिछली बात तो पिछली बार 2023 की बात कर रहे हैं तो उसमें चार से पाँच क्वेश्चन मिल गए एसडीजी से संबंधित, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से संबंधित। हालांकि डायरेक्टली नहीं था वो, एक ही क्वेश्चन डायरेक्ट था, लेकिन सब सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात हुई थी उसमें। तो आइए एसडीजी इंडिया इंडेक्स की बात करते हैं 2023 जो आया हुआ है। ये देखा जाए तो एसडीजी इंडिया का प्रकाशन जो है सर्वप्रथम जब हुआ 2018 में हुआ हुआ था एसडीजी इंडिया का। और एसडीजी इंडिया इंडेक्सेस एवं डैशबोर्ड संयुक्त राष्ट्र भारत एवं यूएनडीपी इंडिया की साझेदारी में नीति आयोग की एक पहल है, ये ध्यान में रखिएगा। नीति आयोग, अब चर्चा नीति आयोग का होगा। उद्देश्य क्या है? एसडीजी को प्राप्त करने की दिशा में हुई प्रगति के आधार पर भारतीय राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों की रैंकिंग करना है। और इस सूचकांक का उद्देश्य वैश्विक लक्ष्यों को प्राप्त करने में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के मध्य स्वस्थ प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देना है। साथ ही देखा जाए तो यह सूचकांक उन संवेदनशील क्षेत्रों और क्षेत्रीय अंतरालों की पहचान करने में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की मदद करता है जिन पर अधिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता होती है। तो एस डी जी जो टोटल सत्रह गोल जो निर्धारित किए गए हैं 2030 तक लक्ष्य रखा गया है कि इसको पूरा किया जाए, उसी में से पूछता रहता है। तो उसी की निगरानी करने के लिए नीति आयोग की एक पहल है, जो देखा जाए तो संयुक्त राष्ट्र भारत, वहीं बात करते हैं और यूएनडीपी इंडिया की साझेदारी से ये नीति आयोग की एक पहल है। अब फैक्ट की बात करते हैं, इसमें जो आया, जो क्वेश्चन करंट से आते हैं, जो याद रखना है आपको कि 12 जुलाई 2024 को नीति आयोग द्वारा एसडीजी इंडिया इंडेक्सेस 2023-24 का चौथा संस्करण जारी किया गया है। तो आप यहाँ इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा कि फोर्थ संस्करण है ये। नीति आयोग के उपाध्यक्ष, इनका नाम याद रखिएगा, सुमन बेरी द्वारा लॉन्च किया गया है यह इंडेक्स। तो क्वेश्चन अगर पर्सनालिटी से बनेगा तो उपाध्यक्ष नीति आयोग के पूछ सकता है, सुमन बेरी हैं, सुमन बेरी को याद रखिएगा। एसडीजी इंडिया इंडेक्सेस का जो विषय है, केंद्रीय विषय 2023-24 का, विकसित भारत की ओर सतत प्रगति समावेशी विकास है। तो टुवर्ड्स विकसित भारत सस्टेनेबल प्रोग्रेसिव प्रोग्रेस और इंक्लूसिव ग्रोथ की बात कर रहे हैं। इंक्लूसिव है, एक्सक्लूसिव नहीं है, इंक्लूसिव। यहाँ शब्द का हेर फेर होता है, तो ये सब ध्यान रखिएगा कि विकसित भारत की ओर सतत प्रगति समावेशी विकास की बात हो रही है। एसडीजी इंडिया ये थीम है, थीम को ध्यान में नोट डाउन कर लीजिए, बल्कि ध्यान में रखिएगा, वैसे एक बार दो बार सुनेंगे तो याद हो जाएगा। एसडीजी इंडेक्सेस इंडिया इंडेक्सेस का चौथा संस्करण है ये। सोलह लक्ष्यों एवं सत्रहवें लक्ष्य पर गुणात्मक विश्लेषण, सत्रह सॉरी सत्तर उपलक्ष्यों और एक सौ तेरह संकेतों पर आधारित है। तो सोलह लक्ष्य और सत्रहवें लक्ष्य पर गुणात्मक विश्लेषण, सत्तर उपलक्ष्य और एक सौ तेरह संकेतक पर ये इंडेक्स आधारित है। जो सोलह लक्ष्य हैं इसको लक्ष्यवार जो है स्कोर की गणना की गई है। लक्ष्यवार मतलब यहाँ पर देखिए गोल वाइज लिखा है। लक्ष्यवार देखा जाए, गोल वाइज देखा जाए तो स्कोर से राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में समग्र स्कोर, ओवरऑल स्कोर या कंपोजिट स्कोर की गणना की जाती है। इस समग्र स्कोर की बात करते हैं तो जीरो से लेकर हंड्रेड की रेंज में विस्तारित किया गया है और वहीं राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों ने सौ अंक प्राप्त किए हैं। तो यह दर्शाता है कि अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लिया है, जितना लक्ष्य दिया गया था उसको पार प्राप्त किए हैं। इसमें इसी को ही चार श्रेणियों में भी वर्गीकृत किया गया है एसडीजी स्कोर के आधार पर। आकांक्षी एस्पायरेंट जिसे बोलते हैं, जीरो से उनचास अंक। प्रदर्शनकर्ता परफॉर्मर की बात करते हैं पचास से चौंसठ अंक। और अग्रणी फ्रंट रनर की बात करते हैं तो सिक्सटी फाइव से नाइन्टी नाइन अंक। लक्ष्य प्राप्तकर्ता अचीवर की बात करें तो हंड्रेड अंक जिसके हैं वो उसका प्रदर्शन अच्छा रहेगा, ऐसे प्रदर्शन रहेगा उसी ग्रुप में डाला जाएगा इसे। तो एसडीजी इंडिया अभी तक ग्रुप का अभी तक स्टेट का किसी का नाम नहीं आया, बस बताया जा रहा है। और क्वेश्चन अब जो बनते हैं तो कुछ कुछ इसी तरह बनते हैं।
अब यहीं पर दे देगा, कुछ करेगा नहीं, यही चारों ऑप्शन को अगर आसान भाषा में कहें तो इसी चारों ऑप्शन में ही हेर फेर करेगा। लक्ष्य प्राप्तकर्ता की बात करते हैं, अचीवर में दे देगा fifty, sixty nine, sixty five से लेकर नाइन्टी नाइन कर देगा, तब आप वहाँ पर कंफ्यूज हो जाएंगे। और वहीं फ्रंट रनर में आएगा हंड्रेड अंक, तो यहाँ पर आप कंफ्यूज होंगे, बाकी आप तो कर ही लेंगे। फिर देखा जाए तो S D G India index 2023-24 में भारत का कंपोजिट स्कोर की बात करें तो 71 दर्ज किया गया है। अब आप इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा, 71 स्कोर है एस डी जी। ओवरऑल की बात करते हैं कंपोजिट स्कोर में 2020-21 और 2023-24 के मध्य में एस डी जी फर्स्ट गरीबी उन्मूलन, एस डी जी पहला जो है, और ये बार बार हमेशा क्वेश्चन पूछता है कि एस डी जी पहला गोल जो है किससे संबंधित है, तो पॉवर्टी से संबंधित है, गरीबी से, गरीबी से संबंधित है। और एस डी जी एट की बात करते हैं, ये S D G eight, S D G eight number की बात करते हैं तो सभ्य कार्य और आर्थिक विकास। और एस डी जी थर्टीन, ये थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन ये आपसे अक्सर पूछता है, थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन। तो थर्टीन की जब बात आप करते हैं तो एस डी जी थर्टीन तो जलवायु कार्रवाई की बात करते हैं कि महत्वपूर्ण प्रगति दर्ज की गई है। इन लक्ष्यों के संदर्भ में बात करते हैं तो भारत अग्रणी की श्रेणी में आता है। अब ये आप नोट डाउन कर लीजिएगा, जो जो है पहला है, तीसरा है, थर्टीन है, तो ये सब आप नोट डाउन कर लीजिए। खैर आते हैं, अब बात करते हैं सभी राज्यों के समग्र स्कोर में सुधार दर्ज किया गया है तो उस पर भी बात करेंगे। टोटल बत्तीस राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की श्रेणी है ये, तो उसमें देखा जाए तो दो दो हज़ार अट्ठारह एवं दो हज़ार तेईस चौबीस के मध्य की बात हो रही है। सार्वजनिक सुधार दर्ज करने वाले पांच राज्य जो हैं, पहला मिला है उत्तर प्रदेश को, अच्छा रैंक मिल गया है और काफ़ी सुधार भी किया है 25 स्कोर के साथ। जम्मू और कश्मीर की बात करते हैं तो 21 जो है सेकंड रैंक प्राप्त किया है 21 स्कोर के साथ। थर्ड रैंक की बात करते हैं तो उत्तराखंड का नाम आता है, उन्नीस स्कोर के साथ है। और फोर्थ रैंक की बात करते हैं तो सिक्किम का नाम आता है, अट्ठारह स्कोर के साथ है। और पांचवा रैंक जब बात करते हैं तो हरियाणा का नाम आता है सत्रह स्कोर के साथ। फिर वहीं पर बात देखेंगे आप S D G India index 2023-24 में राज्यों की संयुक्त रैंकिंग में केरल और उत्तराखंड प्रत्येक का स्कोर 79 है तो शीर्ष स्थान पर बना हुआ है, जबकि केंद्र शासित प्रदेशों की रैंकिंग में चंडीगढ़ 77 स्कोर के साथ प्रथम स्थान पर बना हुआ है।
तेईस चौबीस में शीर्ष राज्य की जब बात करेंगे तो केरल, उत्तराखंड जैसा कि पहले बताया गया 79, तमिलनाडु की बात करते हैं तो 78, गोवा, हिमाचल प्रदेश की बात करें तो 77, सिक्किम, पंजाब की बात करेंगे तो 76, वहीं कर्नाटक की बात करें तो 75 है और गुजरात, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना की जब बात करते हैं तो 74 है। अंतिम छः रैंक पर स्थित राज्य कौन कौन से हैं? बिहार अपना अट्ठाईसवां रैंक प्राप्त किया है 57। राज्यों की बात सिर्फ हो रही है, टोटल तो बत्तीस हैं ही, लेकिन सिर्फ राज्यों की बात हो रही है। तो बिहार का अट्ठाईसवां रैंक है सत्तावन स्कोर के साथ। फिर ट्वेंटी सेवन रैंक पे है झारखंड सिक्सटी टू स्कोर के साथ, पच्चीस पे है नागालैंड, मेघालय सिक्सटी थ्री स्कोर के साथ, अरुणाचल प्रदेश ट्वेंटी थ्री रैंक पे है और असम भी ट्वेंटी थ्री रैंक पे है सिक्सटी फाइव स्कोर के साथ। ट्वेंटी टू की बात करते हैं तो उड़ीसा है सिक्सटी सिक्स रैंक के साथ, अट्ठारह रैंक पे है राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ सिक्सटी सेवन रैंक के साथ। वहीं अब केंद्र शासित प्रदेशों के प्रदर्शन की बात कर लेते हैं तो केंद्र शासित प्रदेशों में देखेंगे चंडीगढ़ जो कि पहले बताए हम, पहले रैंक पे है सेवेंटी सेवन। अगर ओवरऑल में देखेंगे तो थर्ड रैंक पे है ये, सॉरी अगर देखें तो सेकंड रैंक पे है, सेकंड रैंक पे है ओवरऑल में। और दूसरे नंबर पे बात करते हैं पुदुचेरी या पुडुचेरी लिखा है, जम्मी जम्मू और कश्मीर सेवेंटी फोर स्कोर के साथ है केंद्र शासित प्रदेशों में। वहीं अंडमान और निकोबार द्वीप समूह दिल्ली का और दिल्ली सेवेंटी स्कोर के साथ फोर्थ रैंक पे है। सिक्स रैंक पे लक्षद्वीप तथा दादर और नागर हवेली है, दमन द्वीप है सिक्सटी सिक्स स्कोर के साथ। आठवें रैंक पे है लद्दाख सिक्सटी फाइव स्कोर के साथ। वहीं राज्यों का प्रदर्शन कैसा रहा है तो एस्पिरेंट की बात करते हैं, आकांक्षी जीरो से फोर्टी नाइन तो कोई नहीं है। अच्छा प्रदर्शन परफॉर्मर में फिफ्टी से सिक्सटी फोर की बात करें तो नागालैंड, मेघालय, झारखंड, बिहार है अच्छा प्रदर्शन में। अग्रणी फ्रंट रनर की बात करें तो सिक्सटी फाइव से लेकर नाइन्टी नाइन के मध्य जो रहे हैं वो ज़्यादातर रहे हैं इसमें, मतलब लगभग सभी इसी में सीमित हो गए हैं। तो केरल, हिमाचल प्रदेश, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, गोवा, कर्नाटका, उत्तराखंड, सिक्किम, महाराष्ट्र, गुजरात, तेलंगाना, मिजोरम, पंजाब, हरियाणा, त्रिपुरा, मणिपुर, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, असम, उड़ीसा, अरुणाचल प्रदेश। वहीं अचीवर में बात करें तो कोई नहीं है। तो किस में कोई नहीं है? आकांक्षी में और अचीवर में, एस्पायरेंट में और अचीवर में कोई नहीं है। बाकी सब परफॉर्मर और फ्रंट रनर में आ गए हैं। काफ़ी कुछ सुधरा है, ऐसी बात नहीं है। लेकिन वहीं केंद्र शासित प्रदेशों के प्रदर्शन की बात जब करते हैं हम लोग तो देखते हैं एस्पिरेंट में कोई नहीं है, मतलब आकांक्षी में कोई नहीं है और ना ही अच्छा प्रदर्शन में है कोई। सब लोग फ्रंट रनर में आ चुके हैं। उसमें फ्रंट रनर में कौन कौन है? चंडीगढ़, पहले भी बात की है, दिल्ली, लक्षद्वीप, पुदुचेरी, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह, जम्मू कश्मीर, जम्मू और कश्मीर, लद्दाख एवं दादर और नागर हवेली, एवं दमन और दीव की बात आती है। फिर अचीवर्स की बात करते हैं तो कोई नहीं है यहाँ। यहाँ देखिए एस डी जी लक्ष्य आधारित जो शीर्ष राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं, ये आप नोट डाउन कर लीजिएगा। यहाँ क्या नोट डाउन करना है कि एस डी जी फर्स्ट किससे संबंधित है, अक्सर क्वेश्चन आता है मिलाने के लिए, ठीक है। तो आइए देखते हैं कि लक्ष्य पहला दिया है गरीबी उन्मूलन, हमें गरीबी को दूर करना है। तो इसमें जो है कि तमिलनाडु, दादर और नागर हवेली, दमन और दीव है। वहीं लक्ष्य दो की बात करते हैं, भुखमरी की समाप्ति की बात करते हैं, हंगर की बात करते हैं, केरल, पुडुचेरी है। लक्ष्य तीन जो है अच्छा स्वास्थ्य और कल्याण की बात करते हैं, गुजरात और दिल्ली में अच्छा परफॉर्मेंस परफॉर्मेंस किया है इसमें। और लक्ष्य फोर जो है गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, जिसमें केरल तो है ही अपने आप में, दिल्ली भी है। वहीं रैंकिंग में जब देख, सॉरी, लक्ष्य फाइव की बात करते हैं, एस डी जी फाइव की बात करते हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल फाइव, लैंगिक समानता की बात करते हैं, नागालैंड, लक्षद्वीप। अब देखिए ये भी आपसे पूछा गया पीसीएस में है, ये भी आपसे पीसीएस में पूछा गया है और ये भी आया हुआ है। मतलब कहने का मतलब ये है कि ये सूची फॉर्म में देते हैं सुमेलित करने के लिए, तो ये आपको याद होना चाहिए और एक दो बार पढ़ेंगे तो याद रहेगा कि सबसे पहले हम अभी याद करवा देते हैं, पहले हम बता लें स्वच्छ जल और स्वच्छता की जब बात करते हैं तो गोवा, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की बात करते हैं। ये एस डी जी सिक्स तक का जिक्र हो चुका है, लेकिन सेवन की जब बात करते हैं तो सस्ती एवं स्वच्छ ऊर्जा की बात करते हैं। आंध्र प्रदेश, असम, गोवा, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, कर्नाटका, केरल, महाराष्ट्र, मिजोरम, पंजाब, राजस्थान, तमिलनाडु, तेलंगाना, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश इसी में ही शामिल है सस्ती एवं स्वच्छ ऊर्जा। पश्चिम बंगाल, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह, चंडीगढ़, दिल्ली, जम्मू और कश्मीर, लद्दाख, पुदुचेरी। उत्तर प्रदेश को आप इसी में याद रखिएगा, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल सेवन सस्ती एवं स्वच्छ ऊर्जा की बात में गोल में शामिल है। लक्ष्य सॉरी लक्ष्य एट की बात करें तो सभ्य कार्य एवं आर्थिक विकास, हिमाचल प्रदेश और लद्दाख की बात आती है। लक्ष्य नाइन की बात करेंगे तो उद्योग, नवाचार और बुनियादी ढांचा, गोवा, पुदुचेरी। लक्ष्य टेन असमानताओं में कमी, गोवा, पुडुचेरी अच्छा परफॉर्मेंस किया है। आप लक्ष्य टेन को भी इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा, इसको याद भी रखिएगा। सतत शहर और समुदाय की बात करते हैं तो महाराष्ट्र, चंडीगढ़। लक्ष्य बारह उत्तरदायी उपभोग एवं उत्पादन की बात करते हैं, त्रिपुरा, जम्मू कश्मीर। लक्ष्य तेरह जलवायु पर कार्रवाई की बात करें तो सिक्किम, तमिलनाडु, चंडीगढ़, ये पहले भी ऊपर जिक्र हो चुका है। लक्ष्य चौदह जल के नीचे जीवन, जिसमें पश्चिम बंगाल अच्छा परफॉर्मेंस करा है। और लक्ष्य फिफ्टीन भूमि पर जीवन, झारखंड, त्रिपुरा, दादर और नागर हवेली, दमन और दीव, इसमें अच्छा है। लक्ष्य सोलह की बात करते हैं, सोलह ही बात हुई ही है।
शांति, न्याय और मजबूत संस्थाओं की बात हुई है तो गुजरात और लद्दाख का नाम इसमें आता है। तो सबसे पहले आपको याद जो करना है तेरह, चौदह, पंद्रह, वो कैसे याद करना है? तेरह क्या कहता है? सबसे पहले क्या आया? कि जलवायु की बात आती है। तो भाई जलवायु कार्रवाई की बात होगी तेरह में। तेरह में जब भी होगा तो जलवायु कार्रवाई की बात होगी। फिर जब जलवायु की बात करेंगे तो फिर समुद्र की तरफ चलते हैं, जल की तरफ चौदह में चलते हैं, ठीक है। उसके बाद जब जल से निपट लिए तेरह जलवायु, और फिर चौदह क्या किए हम लोग, जल में बात कर लिए। अब भूमि पे आके बात करते हैं कि भूमि पर जीवन सुधारते हैं तो पंद्रह में आ जाते हैं, और सोलह में ये सब कर लिए तो शांति, न्याय और मजबूत संस्थाओं की बात करेंगे हम लोग। लेकिन अब इससे पहले जो बात कर रहे थे हम, पहला जो गरीबी की बात कर रहे थे, सबसे पहले अगर यहाँ कुछ समस्या है एक से छः तक आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, आप इसको नोट डाउन भी कर लीजिए, जो इंपॉर्टेंट है वही याद दिलवा रहा हूँ। पहला गरीबी की बात करते हैं। सबसे पहले सबसे गंभीर समस्या जिससे हमें निजात पाना है, गरीबी। लक्ष्य पहला जो है गरीबी उन्मूलन की बात करते हैं। फिर आएगी जब गरीबी रहेगी तो भुखमरी की बात आएगी, तो जब इसको हम गरीबी को दूर कर लेंगे तो भुखमरी की समाप्ति आवश्यक हो जाएगी और हो भी जाएगी, लक्ष्य दूसरा हासिल कर लेंगे। जब गरीबी दूर होगी तो भुखमरी की समाप्ति हो जाएगी। और इन सबसे इन सबसे निजात पाने के लिए जब भूख खत्म होगा तो हम लोग अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देंगे और कल्याण की बातें करेंगे। तो स्वास्थ्य के बात करते हैं, अच्छा स्वास्थ्य और कल्याण एस डी जी थ्री में। इन सबसे जब बात हो जाएगी, जब हमारा पेट भरा रहेगा, हमारे पास पैसा रहेगा, हमारा स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, तो हम एस डी जी फोर की बात करेंगे, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा की बात करेंगे। अब जब गुणवत्तापूर्ण शिक्षा की जब बात करते हैं तो इसके बाद हम जब शिक्षित हो जाएंगे तब आप कहेंगे कि सब लोग समान हैं, तब वहाँ पर समानता की बात आएगी, तो जिसमें हम लोग कहेंगे लैंगिक समानता, जेंडर इक्वलिटी की बात करने लगेंगे हम लोग, तो लैंगिक समानता। उसके बाद इन सब के आप पांचों तो एस डी जी ध्यान में रखिएगा, बस याद करने का एक थोड़ा सा तरीका है, याद आप ऐसे ही रख सकते हैं कि पहले गरीबी आएगी तो भूखमरी समाप्त हो जाएगी, गरीबी खत्म होगी, भूखमरी समाप्त हो जाएगी, फिर हम लोग स्वास्थ्य पे ध्यान देंगे और कल्याणकारी कार्य की बात करेंगे, फिर गुणवत्तापूर्ण शिक्षा की बात करने लगेंगे, फिर हम लोग जब कॉलेज स्कूल जाने लगेंगे तो लैंगिक समानता की बात करने लगेंगे। फिर उसके बाद आएगा कि जब हम लोग कॉलेज और स्कूल गए तो वहाँ पर खाने पाने की समस्या तो होगी ही, तो वहाँ स्वच्छ जल और स्वच्छता की बात हम लोग करेंगे। वहीं से हम लोग सीखते हैं कि भाई स्वच्छ जल और स्वच्छता हमारे लिए कितना इम्पोर्टेंट है। तो उसके बाद फिर हम लोग इस सबसे निजात पाएंगे तो सस्ती और स्वच्छ ऊर्जा की बातें करेंगे। फिर हम लोग सभ्य तो हो ही जाएंगे तो सभ्य कार्य और आर्थिक विकास के बारे में सोचेंगे। और इन सबको सोचने के लिए हमें एस डी जी एट तक पहुंचने के बाद जो है इन सब के बाद समझ में आएगा कि अब कुछ बेसिक नीड्स हैं, बुनियादी ढांचा है, उद्योग है, नवाचार, इन सब के बारे में सोचेंगे। जो लक्ष्य नाइन हमारा है, उद्योग और नवाचार की बातें करते हैं। फिर लक्ष्य दस, जो बात बात अगर लक्ष्य दस की बात करते हैं, एस डी जी टेन की बात करते हैं, दस मतलब बस अब याद रखिएगा यहीं से कि अब इसके आगे कुछ नहीं है कि असमानताओं में कमी लाने की बात होगी। फिर इन सब के बाद जो है ग्यारह लक्ष्य पे आएंगे तो हम लोग शहरों की तरफ बढ़ेंगे, सतत शहर और समुदाय की बात होगी। और बारह में उत्तरदायी उपभोग और उत्पादन की बात होगी। फिर हमने वही बात बताया तेरह चौदह पंद्रह, आप वही याद रखिए कि आसमान से लेकर जल में जाएंगे फिर भूमि पे आएंगे, मतलब क्लाइमेट की बात करते हैं, जल के नीचे जीवन की बात करते हैं, फिर भूमि पर बात करेंगे। इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए हम लोग शांति, न्याय और मजबूत संस्थाओं की बात करेंगे, लक्ष्य सोलह की बात करेंगे। ठीक है, तो इतनी बातें कही गई, याद करवाने की कोशिश किया गया है। एक दो बार सुनेंगे तो याद आ जाएगा कहानी के रूप में। फिर आता है संविधान हत्या दिवस। संविधान का हत्या हो गया था तो उसी को दिवस के रूप में मनाए हैं। ये जब इमरजेंसी लागू हुआ था तब की बात है। तो आइए फिर देखते हैं, इस पे भी हत्या हुआ है तो इस पे बात होगी। तो भारत के संविधान में उन असाधारण स्थितियों से निपटने के लिए प्रावधान किए गए हैं जो देश या उसके किसी हिस्से की शांति, सुरक्षा, स्थिरता और प्रशासन को खतरे में डाल सकती है। ऐसी स्थिति कब होगी? जैसे युद्ध हो जाए, बाहरी आक्रमण हो जाए, आंतरिक गड़बड़ी हो जाए, सशस्त्र विद्रोह हो जाए, वित्तीय संकट हो जाए, ये सब जब भारत में होगा तो इमरजेंसी लागू हो जाती है, इमरजेंसी लगाया जाता है। ऐसा बाकायदा आपके संविधान में जिक्र है, भाग 18 में। देखिए भाग ये दस है, मतलब टेन और आठ अट्ठारह। तो प्रावधान आप ये सब याद रखिएगा। भाग किसमें जिक्र है? भाग 18 में जिक्र है, इमरजेंसी की बातें की गई हैं। और आर्टिकल भी बाकायदा दिया गया है इसमें तीन सौ बावन से लेकर 360 तक जिक्र है। तो ये प्रावधान है अनुच्छेद तीन सौ बावन से अनुच्छेद 360 तक वर्णित है बाकायदा। फिर वहीं भारत या उसके किसी हिस्से की सुरक्षा को खतरा होने की स्थिति में राष्ट्रपति प्रेसिडेंट अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर देता है। अब तक देखा जाए, वर्तमान स्थिति तक देखा जाए तो तीन बार देश में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा चुकी है। पहली बार जब लागू हुआ था तो भारत चीन युद्ध के दौरान लागू हुआ था। और ये कब से कब तक था? ये 26 अक्टूबर उन्नीस से 10 जनवरी उन्नीस सौ अड़सठ तक था, आपातकाल की घोषणा की गई थी। और वहीं दूसरी बार, पहली बार आपको पता होना चाहिए भारत चीन युद्ध के दौरान, दूसरी बार हुआ था भारत पाकिस्तान युद्ध को मद्देनजर 3 दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को देश में आपातकाल की घोषणा की गई थी। ठीक। एक नई उद्घोषणा हुई तब जब नई उद्घोषणा 25 जून 1975 को कर दी गई थी देश के आंतरिक गड़बड़ी के आधार पर, ऐसा कहा जाता है। तो दोनों आपातकाल 17 मार्च सॉरी मार्च 1977 में समाप्त कर दिया गया था। तो 25 जून 1975 को कर दी गई थी एक नई, और 3 दिसंबर 1971 को वही भारत पाकिस्तान युद्ध के समय, और फिर जो है 1977 में समाप्त हो गया दोनों मार्च 1977 में। जो अब याद रखना है, अब याद रखना क्या है इसमें जो बात होगी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में केंद्र सरकार ने प्रतिवर्ष 25 जून को, यहाँ देखिए 25 जून को संविधान हत्या दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया है। और इस संबंध में बात करेंगे तो केंद्रीय गृह मंत्री मंत्रालय द्वारा 11 जुलाई 2024 को एक अधिसूचना बाकायदा जारी किया गया है और 12 जुलाई 2024 को भारत के राजपत्र में प्रकाशित भी किया गया है। जारी अनुसूच अधिसूचना के अनुसार 25 जून 1975 को आपातकाल की घोषणा के पश्चात तत्कालीन केंद्र सरकार द्वारा सत्ता का घोर दुरुपयोग किया गया। उस समय इंदिरा गांधी जी की गवर्नमेंट थी, मतलब कुल मिला के कांग्रेस का सरकार था। तो भारत के लोगों पर ज्यादतियाँ और अत्याचार किए गए थे। इन्हीं सबको ध्यान में रखते हुए ये आपातकाल की जो बात हो रही है, आपातकाल के दौरान कई चीज़ों का दुरुपयोग हुआ, सत्ता का घोर दुरुपयोग हुआ था, उसका सामना किए कुछ लोग, इसमें संघर्ष करने वाले कुछ लोग मर गए। इन्हीं की श्रद्धांजलि देने के लिए 25 जून को संविधान हत्या दिवस मनाया जा रहा है, अब मनाया जाएगा, घोषणा किया गया है। तो 25 जून को याद रखिएगा, जून का महीना वैसे भी गर्मी का महीना होता है, ठीक है। तो जिसकी हत्या हुई है उसको जो है श्रद्धांजलि देना है अब हमें। 25 जून को संविधान हत्या दिवस के रूप में घोषणा किया गया है। इस अधि इस अधिसूचना के माध्यम से भारत के लोगों को भविष्य में किसी भी तरह से सत्ता के घोर दुरुपयोग का समर्थन नहीं करने के लिए पुनः प्रतिबद्ध किया गया है। तो आप इस बात को नोट डाउन कर लीजिएगा।
केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा जारी प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार 25 जून 1975 को आपातकाल को लागू कर तत्कालीन केंद्र सरकार द्वारा भारत के लोकतंत्र की आत्मा का गला घोटा गया और लाखों लोगों का अकारण जेल में डाल दिया गया था। इस तानाशाही के लिए जो है तानाशाह सरकार ने लोगों को असंख्य यातनाएं भी दी और मीडिया की आवाज़ को दबा भी दिया था, ऐसा कहते हैं। उल्लेखनीय है कि इसमें इससे पूर्व 26 जून 2024 को 18वीं लोकसभा के अध्यक्ष के रूप में पुनः चुने जाने के पश्चात ओम बिरला ने 25 जून 1975 की आपातकाल की उद्घोषणा पर एक निंदा प्रस्ताव पेश किया था। और इस दौरान सदन में आपातकाल में आहत हुए देश के नागरिक, नागरिकों को स्मरण करते हुए दो मिनट का मौन भी रखा था। 25 जून 1975 के दिन को काला अध्याय काला अध्याय बताते हुए तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की कमिटेड ब्यूरोक्रेसी और कमिटेड जुडिशरी की धारणा को लोकतंत्र विरोधी रवैया करार दिया था। फिर इसी में जब 25 जून को हम लोग संविधान का हत्या दिवस मना ही लिए हैं तो हैदराबाद मुक्ति दिवस भी मना लेते हैं। 17 सितंबर को प्रतिवर्ष हैदराबाद मुक्ति दिवस मनाया जाने के रूप में निर्णय लिया गया है। ये इस संबंध में बात करें तो 12 मार्च 2024 को केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा एक अधिसूचना जारी की गई है। साथ ही 12 मार्च 2024 को ही भारत के राजपत्र में भी प्रकाशित कर दिया गया है। हैदराबाद को मुक्त कराने वाले शहीदों की याद में युवाओं के मन में देशभक्ति को लौ चलाने के लिए, जगाने के लिए 17 सितंबर को हैदराबाद मुक्ति दिवस के रूप में मनाया जाएगा। उल्लेखनीय क्या है कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत को स्वतंत्रता प्राप्त होने के तेरह महीने बाद तक हैदराबाद को आज़ादी नहीं मिली थी और यह निजाम के शासन के अधीन था, इसलिए पुलिस कार्रवाई की गई वहाँ पर, तब जाके मुक्ति मिली थी। 17 सितंबर 1948 को ऑपरेशन पोलो चलाया गया था। पुलिस कार्रवाई के बाद निजाम शासन से मुक्त किया गया था हैदराबाद को। फिर वैश्विक इंडिया एआई शिखर सम्मेलन, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे शिखर सम्मेलन हुआ है 2024। अब जो भी बातें होगी इसमें सूचना और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में बातें होंगी। तो वैश्विक इंडिया एआई शिखर सम्मेलन वैश्विक हितधारकों के लिए एक महत्वपूर्ण मंच के रूप में कार्य करता है, जिसके माध्यम से वे सहयोग एवं नवाचार कर एआई के भविष्य को आकार दे रहे हैं। तो भारत की आकांक्षा के दृष्टिगत वैश्विक इंडिया एआई शिखर सम्मेलन 2024 आयोजित की गई है। एआई नवाचार में स्वयं को विश्व के अग्रणी देश के रूप में स्थापित करने की भारत की जो आकांक्षा रही है, उसी में सम्मेलन हुआ है। वैश्विक इंडिया एआई शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ है।
कुछ फैक्ट है कि ये कहाँ पर हुआ है, सबसे पहले यही याद रखिए, तीन से चार जुलाई 2024 को भारत मंडपम में हुआ है, नई दिल्ली में। वैश्विक इंडिया एआई शिखर सम्मेलन 2024, ग्लोबल इंडिया एआई समिट दो 2024 का आयोजन किया गया है। इस शिखर सम्मेलन का आयोजन केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा किया गया है। और ये इसके मंत्री कौन है? अश्विनी वैष्णव है। अश्विनी वैष्णव, यहाँ देखिए लिखा भी है। एआई शिखर सम्मेलन 2024 का उद्घाटन किया गया है। इस शिखर सम्मेलन में कंप्यूटर क्षमता, आधारभूत model, data set, application development, future skills, startup वित्त पोषण और सुरक्षित एआई जैसे क्षेत्र में एआई के विकास को आगे बढ़ाने पर ध्यान केंद्रित किया गया है, जो इंडिया एआई मिशन के सात स्तंभों पिलर्स के अनुरूप है। और इस शिखर सम्मेलन के दौरान OECD, OECD organisation, यहाँ देख लीजिए, organisation for economic cooperation and development और GPAI global partnership on artificial intelligence ने कृत्रिम बुद्धिमत्ता एआई पर एक एकीकृत साझेदारी इंटीग्रेटेड पार्टनरशिप की घोषणा की है। तो कौन-कौन किया है? OECD और GPAI। OECD का नाम पहले भी आप सुने होंगे। आपको ध्यानतव्य हो, ध्यान हो कि ज्ञानतव्य हो कि GPAI एक बहुहितधारक पहल है जिसे जून 2020 में लॉन्च किया गया था। GPAI के संस्थापक सदस्यों में भारत भी शामिल है। वर्ष 2025 में भारत GPAI का प्रमुख अध्यक्ष है। 2024 में, 25 शायद मैंने बोल दिया, वर्ष 2024 में भारत GPAI का प्रमुख अध्यक्ष है, ये भी है। OECD और GPAI के एकीकृत साझेदारी से यह पहल शुरू किया गया है। और ये GPAI को याद रखिएगा कि बहुहितधारक पहल है, ये जून 2020 में लॉन्च किया गया था इसे। एआई प्रशंसा दिवस के रूप में भी मनाया जा रहा है। 16 जुलाई को एआई प्रशंसा दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। अब हर एक दिन को याद नहीं रख सकते हैं, लेकिन बस सुन लीजिए, कभी-कभी पूछ सकता है तो आपको याद रखना है। 16 जुलाई एआई प्रशंसा दिवस। यह कृत्रिम बुद्धिमत्ता और संबंधित प्रौद्योगिकियों में प्रगति और नवाचार पर प्रकाश डालने वाला एक वार्षिक कार्यक्रम है। एआई पर ऐतिहासिक प्रस्ताव की जब बात हम करते हैं तो कुछ ऐतिहासिक प्रस्ताव हैं जिस पे बात बहुत पहले से चली आ रही है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कितना इम्पोर्टेंट है आगामी भविष्य के लिए, इसी पे बात हो रही है। इसका इतिहास भी रहा है कुछ।
21 मार्च 2024 को संयुक्त राष्ट्र महासभा यूएन जनरल असेंबली ने कृत्रिम बुद्धिमत्ता पर एक ऐतिहासिक प्रस्ताव रेजोल्यूशन को अंगीकृत किया है। यह प्रथम अवसर है कि जब महासभा ने किसी उभरते हुए क्षेत्र को विनियमित करने के लिए किसी प्रस्ताव को अंगीकृत किया है, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पर किसी उभरते हुए क्षेत्र को विनियमित करने के लिए किसी प्रस्ताव को अंगीकृत किया गया है, यह पहला ऐसा अवसर है। संयुक्त राष्ट्र अमेरिका द्वारा प्रायोजित और 123 देशों द्वारा सह प्रायोजित इस प्रस्ताव को बिना किसी मतदान के सर्वसम्मति से अपनाया गया है। इसका क्या अर्थ निकला? इसका अर्थ यही निकला कि संयुक्त राष्ट्र के सभी एक सौ तिरानवे मेंबर जो हैं, सदस्य हैं, वो समर, इसका समर्थन प्राप्त है। इसका मतलब, इसका तात्पर्य यही निकला। अब आते हैं इंडिया एआई मिशन। कृत्रिम बुद्धिमत्ता एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को बुद्धिमान मशीनों, विशेष रूप से अगर हम बात करते हैं तो बुद्धिमान कंप्यूटर प्रोग्राम्स के निर्माण के विज्ञान एवं अभियांत्रिकी के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। इसमें क्या होगा कि मानव विचार, ह्यूमन थॉट की प्रक्रिया को मशीनीकृत किया जा सकता है, मैकेनाइज्ड वे में लाया जा सकता है। जब ह्यूमन थॉट को मशीनीकृत किया जाएगा तब ये और भी चीज़ें निकल के आएंगी। एक नया और जल्दी, मतलब कोई कॉन्सेप्ट है, मान लीजिए कोई थ्योरी है, उसको प्रैक्टिकली समझना होगा तो ये यहाँ से आपका तेज़ी से कैलकुलेट करके निकाल देगा। जो सुपर कंप्यूटर आजकल काम कर रहे हैं वो उससे भी तेज़ काम करेगा ये। उन सभी चीज़ों को आच्छादित किया जा सकेगा जो कंप्यूटरों को मनुष्य की तरह व्यवहार करने में सक्षम बनाती है। सोचने मात्र से उसका सलूशन निकल जाए। इसमें जो स्मरण तथ्य रखना है, स्मरणीय तथ्य है कि मार्च 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इंडिया एआई मिशन को मंजूरी प्रदान कर दी है। राष्ट्रीय स्तरीय राष्ट्रीय स्तरीय मिशन हेतु बजट परिव्यय भी है, इसमें दस हज़ार तीन सौ इकहत्तर दशमलव नौ दो करोड़ रुपए निर्धारित किए गए हैं। ये विशाल बजटीय आवंटन जो है अगले पाँच वर्षों के लिए है। दस हज़ार तीन सौ इकहत्तर करोड़ रुपए को याद रखिएगा, पॉइंट में भी नौ दशमलव दो पॉइंट में जो याद रखना है दस हज़ार तीन सौ इकहत्तर तो याद रखना है, और पॉइंट में आप याद रखिए पॉइंट नाइन टू भी है, क्योंकि जब आप बिहार का एग्ज़ाम देते हैं तो सीधे फैक्ट यहीं से पूछता है कि पॉइंट वाला ही गेम वहाँ पर खेल लेगा। तो यह विशाल बजट जो आवंटित किया गया है अगले पाँच वर्ष के लिए है। एआई पर रिसर्च करने की ही बात इसमें है। तो लॉन्च किया गया यह मिशन जो है भारतीय एआई पारिस्थितिकी तंत्र को मजबूत प्रदान करने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। फिर इस मिशन को डिजिटल इंडिया कॉरपोरेशन के अंतर्गत India AI independent business division द्वारा कार्यान्वित किया जाएगा। तो डिजिटल इंडिया कॉरपोरेशन के अंतर्गत है ये India AI independent business division के द्वारा विकसित कार्यान्वित किया जाएगा। और एआई मिशन के तीन घटक भी हैं।
कौन कौन से हैं तीन घटक? एक उच्च स्तरीय एवं विस्तार योग्य एआई कंप्यूटिंग पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण किया जाएगा, जो भारत में एआई के क्षेत्र में तेज़ी से बढ़ते स्टार्टअप्स और अनुसंधान पारितंत्र की मांगों को पूरा करेगा। एआई कंप्यूटिंग और संरचना का सार्वजनिक निजी सहयोग के माध्यम से दस हज़ार से अधिक जीपीयू को तैनात करने, तैनात करके निर्मित की जाएगी। दस हज़ार जीपीयू ग्राफिक्स प्रोसेसिंग यूनिट्स की बात हो रही है। इंडिया एआई नवाचार केंद्र है, जो तीनों में बात कर रहे हैं तो पहला हमने कहा एआई कंप्यूटिंग पारिस्थितिकी तंत्र है, दूसरा है इंडिया एआई नवाचार केंद्र है, इंडिया एआई इनोवेशन सेंटर, यह एक प्रमुख शैक्षणिक संस्थान है और जो अनुसंधान क्षेत्र में शीर्ष प्रतिभाओं की व्यवस्थित तैनाती को प्रतिधारण सुनिश्चित करेगा। इंडिया एआई डाटा सेट की बात करते हैं, इसमें तीसरा जो है ये इससे एआई के स्वतंत्र व्यापार प्रभाग द्वारा विकसित किया जाएगा। यही है, इसे बड़े पैमाने पर बात हो रही है कि सामाजिक आर्थिक परिवर्तन की क्षमता को प्रभावशाली एआई समाधानों को विकसित करने और उनका विस्तार और उनके अपनाने को बढ़ावा देने पर केंद्रित होगा ये। फिर इसमें जो फोर्थ पॉइंट बात करेंगे हम, मतलब फिफ्थ पॉइंट, ये फोर्थ पॉइंट हो गया, एप्लीकेशन डेवलपमेंट इनिशिएटिव की बात हुई थी इसमें। फिर AI India AI future skills है इसमें, तो इस स्तंभ में पिलर का लक्ष्य सभी शैक्षणिक स्तरों पर एआई शिक्षा का विस्तार करना और टीयर टू तथा टीयर थ्री शहरों में डाटा और एआई प्रयोगशालाओं की स्थापना करना है। फिर है एआई स्टार्टअप वित्त पोषण की बात है, इसीलिए इतना पैसा जो है आवंटित किया गया है। कई चीज़ें हैं इसमें कि यह स्तंभ नवाचारी जो होगा एआई परियोजना के लिए वित्त पोषण तक सुव्यवस्थित पहुंच प्रदान करने के माध्यम से डीप टेक एआई स्टार्टअप्स को समर्थन प्रदान करेगा। वहीं सेवन्थ पॉइंट है इसमें सुरक्षित एवं भरोसेमंद AI, safe and trusted AI. तो इसमें यह सुनिश्चित किया जाएगा कि एआई के उत्तरदायी विकास, तैनाती और अंगीकरण को सुनिश्चित करने पर केंद्रित रहेगा। फिर नेक्स्ट है दूरसंचार अधिनियम 2023 की बात करते हैं, जो आपके लिए इम्पॉर्टेंट भी है। ये पॉइंट, कुछ पॉइंट्स इसमें इम्पॉर्टेंट है, आपको कुछ चीज़ें इसमें देखने को मिलेगा जो आप रेगुलर डे में सुनते होंगे, आम दिनों में बात करते हैं। तो दूरसंचार विधेयक 2023 18 दिसंबर 2023 को लोकसभा में पेश किया गया, जिसे 20 दिसंबर 2023 को लोकसभा द्वारा और 21 दिसंबर 2023 को राज्यसभा द्वारा पारित किया गया। 24 दिसंबर 2023 को प्रेसिडेंट ने की अनुमति के उपरांत इस विधेयक ने अधिनियम का रूप ले लिया था। और इसमें जो कुछ प्रावधान है कि 26 जून 2024 को तथा कुछ प्रावधान 5 जुलाई 2024 को लागू किए गए हैं। वहीं बात करते हैं दूरसंचार अधिनियम 2023 का जो मुख्य उद्देश्य है, यही उद्देश्य ध्यान में रखिएगा।
2023 का मुख्य उद्देश्य जो है यह है कि दूरसंचार सेवाओं और दूरसंचार नेटवर्क के विकास, विस्तार और संचालन, स्पेक्ट्रम के आवंटन और उससे जुड़े कुछ मामलों से संबंधित कानून को संशोधित और समेकित करना है। फिर बात करते हैं कुछ फैक्ट जो याद रखना है कि निम्नलिखित गतिविधियों के लिए केंद्र सरकार से पहले प्राधिकरण प्राप्त करने की मंजूरी होगी। दूरसंचार सेवाएं प्रदान करना, दूरसंचार नेटवर्क की स्थापना, संचालन, रखरखाव या विस्तार करना, रेडियो उपकरण धारण करना, स्पेक्ट्रम की नीलामी द्वारा आवंटित किया जाएगा और सिवाय निर्दिष्ट उपयोग को छोड़कर जहां इसे प्रशासनिक आधार पर आवंटित किया जाएगा। दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच संदेशों या संदेशों की एक श्रेणी को कुछ आधारों पर इंटरसेप्ट, मॉनिटर या ब्लॉक किया जा सकता है। केंद्र सरकार, ये इसलिए पढ़ रहा हूँ कि आपको ध्यान में रहे, जब भी आए ये ऐसे आएगा तो नहीं, लेकिन फिर भी बता रहा हूँ कि इसको ध्यान में रखिएगा कि बात करने के लिए जब आप आंसर राइटिंग करें तब वहाँ पर काम आ जाता है। केंद्र सरकार उपयोगकर्ताओं की सुरक्षा के लिए उपाय प्रदान कर सकती है, जिसमें निम्नलिखित शामिल हैं। विज्ञापन संदेशों जैसे निर्दिष्ट संदेश प्राप्त करने के लिए पूर्व सहमति होगा, डू नॉट डिस्टर्ब रजिस्टर्स का निर्माण होगा, मालवेयर या निर्दिष्ट संदेशों को रिपोर्ट करने के लिए उपयोगकर्ता को एक व्यवस्था प्रदान करना है। फिर है कि जब भारतीय तार अधिनियम अठारह सौ पचासी के तहत वंचित क्षेत्रों में दूरसंचार सेवाएं प्रदान करने के लिए यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड की स्थापना की गई थी। तो इसमें बात हुई थी जो दो हज़ार दूरसंचार अधिनियम 2023 द्वारा इस प्रावधान को बरकरार रखा गया है और इस फंड का नाम अब बदल दिया गया है, डिजिटल भारत निधि कर दिया गया है। इसी फंड का नाम किस, कौन से फंड का नाम? यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड का नाम। ये भारतीय तार अधिनियम अठारह सौ पचासी के तहत वंचित क्षेत्रों में जो दूरसंचार सेवाएं प्रदान करने की बात आई थी, तब उस समय फंड का निर्माण किया गया था। तो अब नाम बदल दिया गया है, डिजिटल भारत निधि कर दिया गया है, डिजिटल इंडिया फंड कर दिया गया है। तीस अगस्त 2024 को दूरसंचार विभाग ने भारत के राजपत्र में दूरसंचार डिजिटल भारत निधि का प्रशासन नियम 2024 को अधिसूचित किया है बाकायदा। उद्देश्य क्या है इसका? दूरसंचार अधिनियम 2023 की धारा चौबीस एक के तहत स्थापित डिजिटल भारत निधि के प्रबंधन एवं कार्यान्वयन को बेहतर बनाना है, इसका उद्देश्य यही है। फिर है इसमें अगर ऐसा कोई दुरुपयोग करेगा या और भी कुछ करेगा तो यह अधिनियम विभिन्न आपराधिक और सिविल अपराधों को निर्दिष्ट करता है कि प्राधिकार प्राप्त किए बिना दूरसंचार सेवाएं प्रदान करना या दूरसंचार नेटवर्क या डाटा तक।
अनधिकृत पहुंच प्राप्त करना तीन वर्ष तक की कैद होगी, दो करोड़ रुपए तक का जुर्माना या दोनों दंड मिलेगा। प्राधिकार प्राप्त करने के नियमों और शर्तों का उल्लंघन करने पर पाँच करोड़ रुपए तक का जुर्माना लगाया जा सकता है। अनधिकृत उपकरण रखने या अनधिकृत नेटवर्क या सेवा का उपयोग करने पर दस लाख रुपए तक का जुर्माना हो सकता है। दूरसंचार अधिनियम 2023 के अंतर्गत सख्त नियम किसी व्यक्ति के पास अधिकतम कितने सिम कार्ड हो सकते हैं, इसे भी नियंत्रित किया गया है। तो प्रति व्यक्ति जो है पूरे भारत में प्रति व्यक्ति नौ सिम कार्ड की सीमा निर्धारित की गई है। हालांकि जम्मू और कश्मीर, असम और पूर्वोत्तर लाइसेंस प्राप्त सेवा जैसे कुछ क्षेत्रों में यह सीमा घटाकर छः कर दी गई है। नेक्स्ट पॉइंट, जो नेक्स्ट टॉपिक है, इससे पहले आप रूबरू रहे होंगे, पढ़ दूंगा इस टॉपिक को, बहुत ज़्यादा नहीं बताऊंगा क्योंकि आप पहले भी जान रहे हैं इसमें। तो यह है लोक परीक्षा अनुचित साधन निवारण अधिनियम 2024। तो ये इसमें क्या है कि सार्वजनिक परीक्षाओं में बढ़ते कदाचार, माल प्रैक्टिसेस के कारण उनके आयोजन में देरी हो रही है और देख भी रहे हैं आपका पीसीएस का एग्जाम कैसे डिले होता जा रहा है। साथ ही परीक्षाएं रद्द भी घोषित कर दी जा रही हैं, जिससे लाखों युवाओं का भविष्य प्रतिकूल रूप से प्रभावित हो रहा है। तो यही सब है इसमें लिखा गया है। अब यहाँ से पढ़ते हैं हम कि 18 जून 2024 को भारत के 317 शहरों में राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी द्वारा आयोजित यूजीसी नेट 2024 परीक्षा के साथ साथ 5 मई 2024 को आयोजित नीट यूजी 2024 में भी कथित अनियमितताएं उजागर हुई थी। तो 19 जून 2024 को केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने एक विज्ञप्ति जारी कर परीक्षा प्रक्रिया की उच्चतम स्तर की पारदर्शिता सुनिश्चित करने के लिए यूजीसी नेट जून 2024 परीक्षा को रद्द घोषित किया था। ये तो भूमिका बना रहे हैं, बता रहे हैं, लेकिन जो फैक्ट याद रखना है कि 21 जून 2024 को केंद्र सरकार द्वारा लोक परीक्षा अनुचित साधन निवारण अधिनियम 2024 के प्रावधानों को लागू करने हेतु राजपत्र के माध्यम से अधिसूचना जारी की है। तो 21 जून 2024 याद रखिए। ध्यातव्य हो कि लोक परीक्षा अनुचित साधन निवारण अधिनियम 2024 5 फरवरी 2024 को लोकसभा में पेश किया गया था। और 6 फरवरी लोकसभा से तथा 9 फरवरी 2024 को राज्यसभा से पारित होने के उपरांत इसे 12 फरवरी 2024 को राष्ट्रपति की मंजूरी मिल गई थी। और आपका RO और ARO का एग्ज़ाम जब हुआ था तो उस समय ये आया था, लोक परीक्षा अनुचित साधन निवारण अधिनियम 2024 का उद्देश्य भी जान लीजिए कि लोक परीक्षाओं में अनुचित साधनों के उपयोग को रोकना है, इसका यही है।
जो उद्देश्य है। इसमें जो एग्ज़ाम है जो इसके अंतर्गत आते हैं, संघ लोक सेवा आयोग आता है, कर्मचारी चयन आयोग आता है, रेलवे भर्ती बोर्ड, राष्ट्रीय परीक्षा अभिकरण आता है, बैंकिंग कार्मिक चयन संस्थान है, केंद्रीय सरकार के मंत्रालय या विभाग और भर्ती के लिए उनके संबंध तथा अधीनस्थ कार्यालय भी आते हैं। तो निर्दिष्ट अपराधों के लिए तीन से पाँच साल तक की कैद और तथा दस लाख रुपए तक की जुर्माने का प्रावधान है। तो इस अधिनियम के अधीन सभी अपराध संज्ञेय और गैर जमानतीय और असमन असमनीय होंगे। फिर संगठित अपराध करने वाले व्यक्तियों या व्यक्ति समूहों को पाँच वर्ष से लेकर दस वर्ष तक की सज़ा होगी। कम से कम एक करोड़ रुपए का जुर्माना भी लगाया जाएगा। न्यूनतम जो होगा, पुलिस उपाधीक्षक डीएसपी या सहायक पुलिस आयुक्त के रैंक वाले अधिकारी इस अधिनियम के तहत अपराधों की जांच करेंगे। ये अब नेक्स्ट पॉइंट जो है यहाँ पर इम्पॉर्टेंट है आपके लिए, खासकर अगर आप बीपीएससी का एग्ज़ाम दे रहे हैं, सत्तरवीं तब की बात करते हैं। तो 24 जुलाई 2024 को बिहार विधानसभा द्वारा भी बिहार लोक लोक परीक्षा अनुचित साधन निवारण विधेयक 2024 को पारित किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है नालंदा, आपके लिए जो अगर बिहार का प्रिपरेशन कर रहे हैं, फिर से हम वही कह रहे हैं, बीपीएससी का प्रिपरेशन कर रहे हैं या बीपीएससी में टीचर का भी प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो उसको, उसके लिए ये करंट बेहद इम्पोर्टेंट है। नालंदा विश्वविद्यालय परिषद का उद्घाटन किया गया है। अब इसके इतिहास के बारे में जान लीजिए। नालंदा विश्वविद्यालय परिसर तो पाँचवीं शताब्दी ईस्वी में गुप्त वंश के कुमार गुप्त प्रथम ने नालंदा बिहार में जो स्थित है नालंदा महाविहार की स्थापना की थी। ये एक बौद्ध विहार था, जैसा कि पहले भी आप लोगों को पता रहा होगा, इस जिसका विकास एक महान विश्वविद्यालय के रूप में हो गया। अब तो गुप्त शासकों के बाद जो है अगर हम बात करते हैं, पहले तो गुप्त वंश ने की पाँचवीं शताब्दी ईस्वी में, फिर गुप्त वंश के कुमार गुप्त प्रथम ने किया था। फिर गुप्त शासकों के बाद की बात करें तो कन्नौज के राजा हर्षवर्धन जो सातवीं शताब्दी तथा पाल शासकों आठवीं से बारहवीं शताब्दी आदि ने इसका संरक्षण किया है। बाद में तुर्कों ने आक्रमण कर दिया और तुर्कों के आक्रमण सहित अन्य विभिन्न कारणों से बारहवीं सदी में इस विश्वविद्यालय का पतन हो गया। कुछ स्मृतियाँ शेष रहीं। नालंदा विश्वविद्यालय के पतन पतन के लगभग छः शताब्दी पश्चात।
इस स्थल की खोज सर्वप्रथम 1812 ईस्वी में स्कॉटिश सर्वेक्षणकर्ता फ्रांसिस बुकानन हैमिल्टन द्वारा किया गया था। 1812 में खोजा गया था और 1861 से बासठ के दौरान अलेक्जेंडर कनिंघम ने आधिकारिक रूप से पहली बार एक प्राचीन विश्वविद्यालय के रूप में इसकी पहचान की थी। वहीं मार्च 2006 में बिहार विधानमंडल के एक संयुक्त सत्र को संबोधित करते हुए भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति जो थे डॉक्टर APJ Abdul Kalam जी ने नालंदा विश्वविद्यालय के पुनरुद्धार को प्रस्तावित किया था। फिर वहीं 2006 में सिंगापुर की सरकार से और जनवरी 2007 में सेबू फिलीपींस में आयोजित द्वितीय पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन में सदस्य नेताओं ने, देश के सदस्य नेताओं ने भी सुझाव प्राप्त किए थे। ऐसा तो अक्टूबर 2009 में थाईलैंड में आयोजित चौथे पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन में नालंदा विश्वविद्यालय की पुनर्स्थापना का समर्थन किया गया और बिहार सरकार ने भी नालंदा विश्वविद्यालय की पुनर्स्थापना के विचार का समर्थन किया था। तो हम लोग अब यहीं तक थर्टी थ्री पेज तक करेंगे। नेक्स्ट टॉपिक जो है मोदी 3.0, तो इस टॉपिक को हम लोग करेंगे, ठीक है। तो यहाँ तक ही रखते हैं। बाकी वीडियो अगर आपको स्लो लग रहा है कि स्लो पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि हम सभी को ध्यान में रख रहे हैं इसलिए स्लो पढ़ाया जा रहा है। अभी एग्ज़ाम आपका देखिए बिहार का भी होगा कि नहीं होगा, ये भी कन्फ्यूजन में आ गया है। सत्रह नवंबर को एग्ज़ाम प्रस्तावित था, अब इस पर भी जाने की दिसंबर में जाने की बात हो रही है, शायद फिफ्टीन दिसंबर। अब देखिए क्या होता है, मे बी। उसके बाद आपका लेकिन RO और ARO का एग्ज़ाम आपका बाईस दिसंबर को फिक्स है, इस दिन होगा। अभी UPPCS का एग्ज़ाम जो है, एग्ज़ाम डेट आ जाए तब बात पता चलेगी, लेकिन इन सब के बावजूद आप current affairs से अपडेट रहें, यही आपके लिए भी भला रहेगा कि चाहे जब एग्ज़ाम हो, इसका मतलब नहीं है। Thank you.